अस्सलामुअलैकुम। हमारी आज की नॉवेल का नाम है Kaise Chara Gar ho Tum, अज़-कलम huma aamir। हमारी नॉवेल revenge based novel है और forced marriage based novel है, After marriage based novel है, cousin marriage based novel है और kidnapping based novel है। हमारी नॉवेल में सस्पेंस है, इंटरेस्टिंग नॉवेल है और मैंने ख़ुद ये नॉवेल रीड की है, मुझे तो अच्छी लगी है। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को भी नॉवेल पसंद आएगी और ज़ाहिर सी बात है हमारी नॉवेल हैप्पी एंडिंग है। और आप लोगों को नॉवेल कैसी लगी सुनने के बाद मुझे ज़रूर बताइएगा। चलिए हम लोग नॉवेल स्टार्ट करते हैं। वो कदरे खुनक दिन था। उसे कॉलेज से बाहर आने में आज देर हो गई थी। लैब में डाई सेक्शन करते हुए उसे वक्त गुजरने का एहसास नहीं हुआ। आज सारा भी कॉलेज नहीं आई थी, सो वो तन्हा ही थी। गेट से निकलते हुए उसने सोचा कि नज़दीकी बेकरी से बाबा के पसंद के बिस्किट खरीदे और घर का रास्ता नापे। चंद कदम चलने के बाद उसने सामने देखा, जहां सड़क के किनारे मैरून लैंड क्रूज़र खड़ी थी। आयात की रीढ़ की हड्डी में सर्द सी लहर दौड़ गई। लैंड क्रूज़र के नज़दीक वो वजीहा शख्स खड़ा अपने ख़ास मुलाजिम जलाल खान से कुछ कह रहा था। गहरी सब्ज़ आंखों को सन ग्लासेस ने ढांप रखा था। आयात ने अपना सर झुकाया और तेज़ कदमों से आगे बढ़ने लगी। उसे समझने में लम्हा भी नहीं लगा था कि वो इसकी तलाश में ही इधर आया है, लेकिन इसकी चंद लम्हों की गफलत ने आयात मुस्तफ़ा की रिहाई के दिनों में इजाफ़ा कर दिया। नज़दीकी गली में दाखिल होने के बाद इसने रुककर सर मोड़ कर उसकी जानिब देखा। वो अब गेट की जानिब देख रहा था, जहाँ से इक्का दुक्का तालबात अब भी सफ़ेद यूनिफॉर्म में मलबूस घर जाने के लिए निकल रही थी। इसके चेहरे पर अब भी उम्मीद की किरण नज़र आ रही थी। आयात ने एक तवील सांस खारिज की। आज फिर वो बच निकली थी। उसने अपनी रफ्तार को तेज़ कर दिया। आयात उसे देखकर चौंकी मगर ज़्यादा हैरान नहीं हुई थी, क्योंकि उसे मालूम था कि वो उसकी तलाश में कहीं भी पहुंच जाएगा। इसने दिल में तय कर लिया कि वो कुछ दिनों तक घर से बाहर ही नहीं निकलेगी ताकि वो मायूस होकर लौट जाए। आयात जब केमिस्ट्री लैब से बाहर निकली तो सारा इसके इंतज़ार में फव्वारे के पास खड़ी थी। चूँकि इसका ग्रुप अलग था, सो वह आयात से पहले प्रैक्टिकल करके फारिग हो चुकी थी। क्या बात है सारा, तुम परेशान नज़र आ रही हो? उसने जर्नल को बाएं हाथ में मुंतकिल करते हुए सारा से पूछा। यार आयात, बात यह है कि चंद रोज़ पहले प्रिंसिपल के ऑफिस में एक बड़ी शख्सियत आई थी गार्ड्स के साथ। मैडम नगीना ने बताया कि वो तुम्हारा पूछ रहे थे। सारा के मुंह से सुनकर उसके चेहरे की रंगत उड़ गई। फिर प्रिंसिपल ने क्या बताया? उसने सारा से पूछा। मैडम नगीना ने बताया कि प्रिंसिपल ने उन्हें टाल दिया।
लेकिन वो फिर आने का कह कर गया है। सारा उसे बगौर देख रही थी और वो ये सब सुनकर परेशान हो गई। क्या प्रिंसिपल इससे पूछेंगी तो वो उन्हें क्या जवाब देगी? आयात कौन है वो? आ, मालूम नहीं, मैं नहीं जानती, मैं चलती हूँ। सारा, आज मुझे घर जल्दी जाना है। उसने तेज़ी से कदम आगे बढ़ाए। सारा उसे जाता हुए देखती रही। वो उसे बहुत उलझी हुई लग रही थी। घर पहुंचकर भी आयात का दिल मुस्तरिब था। बाबा को कुछ भी बताकर वो उन्हें परेशान करना नहीं चाहती थी। इबाद का फ़ोन आया था। बाबा ने खाने के दौरान उसे बताया तो वो उनको देखने लगी। कह रहा था कि उसी साल आने की कोशिश कर रहा है। वो चाहता है कि शादी के बाद वो तुम्हें अपने साथ दुबई ले जाए। बाबा के चेहरे पर बहुत खूबसूरत मुस्कान थी, जबकि इसके हलक में कुछ अटकने लगा। बाबा, आपके लिए चाय लाऊं? उसने बमुश्किल पूछा। नहीं बस, मैं अब बाहर जाऊंगा। अहमद अली अपनी बेटी की शादी के सिलसिले में मशवरा करना चाह रहा है। उसने घर पर बुलाया है। मुझे देर हो जाएगी, तुम खाना खा लेना और हाँ, दरवाज़ा अच्छी तरह बंद कर लो। वो कहकर उठ खड़े हुए। बाबा के जाने के बाद वो दरवाज़ा बंद करके वापस उसी कुर्सी पर आकर बैठ गई। उसने सर दोनों हाथ में थाम लिया, कुछ सुझाई नहीं दे रहा था। तालीम अधूरी छोड़कर घर बैठ जाए, मगर फिर वो बाबा के सामने क्या जवाब पेश करेगी। वो बाबा को तकलीफ़ नहीं देना चाहती थी, लेकिन वो जानती थी कि एक ना एक दिन ऐसा होकर रहेगा। उसकी ज़ात बाबा के लिए आज़ार का बाज़ बन जाएगी। उसकी आंखों में नमी चमकने लगी और इबाद आ गया तो वो इससे शादी क्यों कर कर सकेगी। न जाने कितनी ही देर तक वो मुख्तलिफ़ सोचों में उलझी रही। किन चक्करों में हो तुम? कल भी मैं तीन घंटे बैठ कर चला गया, मौसूफ से मुलाकात नहीं हो पाई। फ़हद आज फिर से ऑफिस में मौजूद था। एक काम से गया था। उसने फाइल सरकाई। गर्ल्स कॉलेज में काम की नौइयत क्या हो सकती है? फ़हद ने सोचने की अदाकारी की, जबकि वो सर्द तासुरात लिए फ़हद को घूरने लगा। ऐसे क्या देख रहे हो? मैंने कुछ गलत कहा क्या? तुम गर्ल्स कॉलेज ही गए थे ना? तुमको मेरी जासूसी करने के लिए किसने कहा? उसने गुर्रा कर कहा तो फ़हद ने सहम जाने की भरपूर अदाकारी की। क्या करूँ यार, मेरा दिल मुझे बहकाता रहता है कि मैं तुम्हारी खबर रखा करूँ, कहीं तुम हाथ से निकल ना जाओ। उसने मासूमियत से कहा। शट अप, मेरी जासूसी करने की बजाय अपने शॉपिंग मॉल पर तवज्जो दो। गोया तुम मुझे नहीं बताओगे कि तुम किन चक्करों में हो। जब ज़रूरत महसूस करूँगा तो बता दूँगा। उसने रुखाई का मुजाहरा किया। फ़हद ने खामोश होने में ही आफियत जानी, क्योंकि वो जानता था कि अपने दोस्त से वो जबरन कुछ भी उगलवा नहीं सकेगा। फ़हद का सूजा हुआ मुंह देखकर उसे हंसी आ गई, जिसे छुपाने के लिए उसने इंटरकॉम का रिसीवर उठा लिया था। एफएससी के इम्तिहान में तीन माह का अरसा था। कॉलेज वाले तालबात को मलिका कोहसार मरी ले जा रहे थे। आयात का भी दिल मचला जाने के लिए, मगर बाबा की तन्हाई का सोचकर इसने खामोशी इख्तियार कर ली। मगर जब बाबा ने उसे बताया कि वो और उनके कुछ दोस्त बलूचिस्तान के देही इलाकों में कैंप लगाने जा रहे ताकि वहाँ के लोगों को मुफ्त तिब्बी सहूलियात फराहम की जा सके। इनका ख्याल था आयात एक हफ़्ते के लिए उनके दोस्त अहमद अली के घर चली जाए। अहमद अली की बेटी से आयात की अच्छी दोस्ती थी तो आयात ने बाबा को कॉलेज के ट्रिप का बताया। बाबा ने उसे बखुशी जाने की इजाज़त दे दी। वह खुशी खुशी अपना और बाबा का सामान पैक करने लगी। ऐन वक्त पर पता चला कि सारा ट्रिप पर नहीं जा रही क्योंकि उसकी दादी के इंतकाल की खबर आ गई थी। सो वो अपनी फैमिली के साथ सुखर रवाना हो गई। आयात को सारा के साथ ना जाने का बहुत अफसोस था। वो दोनों स्कूल के ज़माने से साथ थी और दोनों में गहरी दोस्ती थी। उसने सोचा कि वो भी ना जाए। फिर ये ख्याल आया कि अंकल अहमद अली के घर जाकर रहने से बेहतर है कि कॉलेज ट्रिप के साथ मरी चली जाए। सारा नहीं जा रही थी मगर दूसरी क्लास फेलोज़ तो साथ ही थी। मुकर्ररा वक्त पर तमाम तालिबात असातिज़ा के साथ बज़रिए सड़क मरी के लिए रवाना हुई थी। सूरज गुरूब होने के बाद वो सब मरी पहुंच गए थे। रिहाइश का इंतज़ाम एक दरमियाने दर्जे के रेस्ट हाउस में किया गया। रेस्ट हाउस के इर्द गिर्द का माहौल अपने अंदर बेपनाह हुस्न समेटे हुए था। लड़कियां खुशी से खिलखिलाने लगी। मिस नगीना और मिस नायाब इन्हें खुश देखकर खुद भी मुस्कुरा रही थी, जबकि सर अनवर और सर अशफाक सामान रेस्ट हाउस में रखवाने लगे। सर अनवर इसी वक्त तमाम तालिबात को मुखातिब करके इन्हें तन्हा बाहर न जाने की ताकीद भी कर चुके थे। थकी हारी तमाम तालिबात रात जल्द सो गई थी। सुबह नूरुल ऐन की मसरत भरी आवाज़ सुनकर इसकी आंख खुली थी। क्या हुआ? इसने करवट बदल कर नूरुल ऐन की जानिब देखा जो खिड़की में खड़ी थी। आयात, जल्दी उठ जाओ, बाहर बर्फ़बारी हो चुकी है। ओह गॉड, कितना खूबसूरत नज़ारा है। उसने आखिरी जुमला एक अदा के साथ कहा। उसका ताल्लुक कागान से था। वो तालीम की गर्ज से कराची आई थी। इसकी रहाइश अपने चचा के घर थी। आयात अपने बालों को समेटती उठी और नूर के पास जाकर खड़ी हुई। आंखों के सामने मबहूत कर देने वाला मंजर था। मलाइका कोहसार ने बर्फ़ की सफ़ेद चादर ओढ़ ली थी। मध्यम उजाले में बर्फ़ चमकती हुई महसूस हो रही थी। बाहर चलें? नूर ने आयात को मुस्कुरा कर देखा। सबके साथ ही जाएंगे, आयात ने जमाई रोक कर कहा। सब सो रहे हैं, मैं देख कर आई हूँ। नूर ने मुंह बसोर कर कहा। हम दोनों एक घंटे में वापस आ जाएंगे, नूर ने कहा तो आयात ने सर हिलाया और वॉशरूम की जानिब बढ़ गई। पंद्रह मिनट के बाद वो दोनों गर्म कपड़ों में मलबूस गेस्ट हाउस के गेट से बाहर निकल रही थी। हम किस तरफ जा रहे हैं नूर? आगे एक ढाबा है, वहाँ चलकर चाय पीते हैं। नूर ने अपने दोनों हाथ आपस में रगड़े। ढाबे पर दिन का आगाज़ हो चुका था। छोटा मेज़ कुर्सियाँ साफ कर रहा था। नूर ने उसे चाय लाने को कहा और फिर जैकेट की आस्तीन ऊंची करके रेस्ट वॉच में वक्त देखा और फिर निगाह सामने सड़क पर डाली जो कि सुनसान थी। दो साल पहले जब मैं इधर आई थी तो मैंने इस ढाबे पर भाई के साथ नाश्ता किया था, उसने आयात को बताया, जबकि आयात की तवज्जो सामने दरख्त के पत्तों पर जमी बर्फ़ पर थी। छोटा चाय ले आया तो दोनों ने अपने अपने कप उठा लिए। सुबह की चादर अभी पूरी तरह खुली नहीं थी कि अचानक सड़क पर किसी बड़ी गाड़ी के टायर चरचराए और कुछ लोग गाड़ी से बरामद होकर सीधे उनकी तरफ बढ़े। नूर की आंखों में इत्मीनान जबकि आयात की आंखों में हिरास झलकने लगा। आयात मुस्तफ़ा किसका नाम है? लंबे तड़ंगे शख्स ने दोनों को दर्ज़ीदा नज़रों से देखा। इस शख्स की रंगत तवे जैसी सयाह थी। इसके साथ एक सुर्ख व सफ़ेद रंगत वाली औरत और एक अठारह बीस साल लड़का भी था। आयात का हलक खुश्क हो गया था और ज़ुबान जैसे फ़ालिज ज़दा। ये ये आयात मुस्तफ़ा है। नूरुलैन इसके क्लास फेलो ने उंगली उठाकर उसकी जानिब इशारा किया। उठिए, आपको हमारे साथ चलना होगा। वो शख्स इससे मुखातिब हुआ। मगर मगर क्यों? मैं आप लोगों को नहीं जानती। उस आदमी के चेहरे के सर्द तासुरात उसे खौफज़दा कर चुके थे। ये आपको हमारे ठिकाने पर चलकर मालूम होगा, हमारे खान आपसे मिलना चाहते हैं। अब के वो औरत बोली। साथ ही उसने बाजू से पकड़कर खींचा तो आयात उठ खड़ी हुई। वो ज़बरदस्ती उसे घसीट कर आगे बढ़ रही थी। उसका रुख ग्रे प्राडो की जानिब था जिसमें वो लोग आए थे। आयात चेहरा मोड़ कर मदद तलब नज़रों से नूर को देख रही थी। वो लंबा आदमी जो हथियार से लैस था नूर के सर पर सवार था। वो लोग उसे प्राडो में बिठाकर नामालूम मुकाम की जानिब रवाना हो गए। ढाबे के मालिक और छोटे ने भी ये वाक़या खामोशी से देखा था। चंद दूसरे लोग भी थे जो ढाबे पर मौजूद थे। उन्होंने ये नज़ारा देखा और दिल ही दिल में अफसोस किया, मगर किसी ने भी इस मासूम लड़की को बचाने की कोशिश नहीं की थी। जब आप दोनों साथ बाहर गई थी तो उसे आपके साथ ही वापस आना चाहिए था, मिस नायाब ने नूर से बाज़पुर्स करते हुए कहा। मैंने उसे कहा मैम कि वो मेरे साथ ही वापस चले, लेकिन उसने कहा कि वो अपनी आंटी से मुलाकात करके शाम तक वापस आ जाएगी। उसकी आंटी की रिहाइश नज़दीक ही है, नूर ने पुरएतमाद लहजे में कहा। ये रूल्स के ख़िलाफ़ है, आयात को ऐसा नहीं करना चाहिए था, मिस नरगिस ने मिस नायाब से कहा। आयात ऐसी गैर ज़िम्मेदार लड़की नहीं है, न जाने उसने ऐसा क्यों किया, मिस नायाब ने अपनी राय का इजहार किया। ग्रुप में चहमगैया होने लगी। ग्रुप की एक होनहार लड़की सुबह से लापता थी। लड़कियों में खौफ का तासुर पाया जाता था क्योंकि दोपहर का वक्त हो चला था। आयात की कोई खबर नहीं थी, हत्ता कि उसका सेल फ़ोन भी रेस्ट हाउस के कमरे में ही मौजूद था। इससे राब्ते का कोई ज़रिया और नहीं था। सफ़र का इख्तिताम एक इमारत के अहाते में हुआ। उसे जिस कमरे में लाया गया था वहाँ आतिशदान में लकड़ियाँ सुलग रही थी। मर्द बाहर ही रुक गए थे। कमरे तक उससे औरत ही साथ लाई थी। वो भी उसे कमरे में छोड़कर दरवाज़ा बंद करके चली गई। उसके हाथ पैर खौफ की ज़्यादती या फिर मौसम की वजह से सर्द हो रहे थे। अलबत्ता यह कमरा कदरे गर्म था। सत्रह साल लड़की की आंखें भीगने लगी थी। एक ऐसी अफ्ताद आ पड़ी थी इस पर। न जाने कौन थे ये लोग और मुझसे क्या चाहते हैं।
वो दोनों हाथों में चेहरा छुपा कर रोने लगी। काश मैं यहाँ आने के बजाय अहमद अंकल के घर ही रुक जाती तो आज ये दिन ना देखना पड़ता। कितनी ही देर तक वो रोती रही। आहट पर वो चौंकी। दरवाज़ा खोलकर दाखिल होने वाली एक लड़की थी। उसने इलाकाई लिबास पहन रखा था, हाथों में नाश्ते की ट्रे थाम रखी थी। नाश्ता कर ले। उसने ट्रे तपाई पर रखकर आयात को बगौर देखा। वापस ले जाओ, मुझे कुछ नहीं खाना, मुझे वापस जाना है, उसने रुंधी हुई आवाज़ में कहा। जाना है या इधर ही रहना है, उसका फ़ैसला खान करेंगे, लड़की ने हमदर्दी से भरपूर लहजे में कहा। आयात का हुसन जहाँ सोज उसे मसहूर कर गया। राहदारी में किसी के कदमों की आहट सुनाई दी तो उस लड़की के साथ आयात भी चौंकी। खान इधर ही आ रहे हैं, वो सरस से कहती हुई बाहर निकल गई। आयात ने इर्द गिर्द नज़र दौड़ाई कि उसे छुपने की कोई जगह मिल जाए। न जाने वो अनजान शख्स उसके साथ क्या सलूक करे। जो ही उसकी नज़र नाश्ते की ट्रे पर पड़ी, उसने बिजली किसी तेज़ी से ट्रे में रखा शीशे का गिलास उठा लिया जिसमें पानी भरा हुआ था। उसने पानी एक जानिब उछाला और शीशे के गिलास को मेज़ पर मारकर दो हिस्सों में तकसीम कर लिया। अब वो इस टूटे हुए गिलास से आने वाले पर हमला करना चाहती थी। अनजान शख्स कमरे में दाखिल हुआ तो आयात ने अपना हाथ ऊपर करके सामने देखा और देखती रह गई। वो कोई मामूली इंसान नहीं था, बेपनाह वजाहत का मालिक था। उसकी आंखों का रंग गहरा सब्ज़ था। आयात के हाथ में कांच का टूटा गिलास देखकर वो बर्क रफ्तारी से उसके नज़दीक आया। इससे पहले कि आयात गिलास उसे खींच कर मारती, उसने टूटा हुआ गिलास आयात के हाथ से लेकर ट्रे में रखा और यही नहीं, उसने आयात के दोनों हाथ मोड़कर अपने कब्ज़े में कर लिए। वो बुरी तरह चकराई और उसकी पुश्त इस साहिर के चौड़े सीने से जा लगी। वो बुरी तरह बदहवास हुई और मसामों से पसीना फूट पड़ा। छोड़ो मुझे, वो उसकी गिरफ्त से निकलने के लिए मछली। गुलमीना, आयात के एहतजाज को नज़रअंदाज करते हुए उसने आवाज़ लगाई। चंद लम्हों के बाद वही लड़की कमरे में दाखिल हुई जिसे वो दरवाजे के बाहर ही खड़ी थी। गुलमीना, नाश्ते की ट्रे वापस ले जाओ। इस कमरे में जो भी ऐसी चीज़ है जिसे हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जा सके उसे कमरे से हटा दो। आयात ने उसकी आवाज़ सुनी। बाहरी दिलकश आवाज़ इसकी शख्सियत से मेल खाती थी। गुलमीना ने एक नज़र खान की बाहों के हिसार में कैद इस नौ उम्र लड़की को देखा और दूसरे ही लम्हे उसने ट्रे उठाई और इसके अलावा कुछ डेकोरेशन पीसेस जो उसे ख़तरनाक लगे थे उठाकर बाहर निकल गई। छोड़ो मुझे, आयात का एहतजाज बदस्तूर जारी था। तब आहिस्तगी से उसने आयात को अपनी गिरफ्त से आज़ाद कर दिया। आयात की नज़र अध खुले दरवाजे पर पड़ी। उसने भागना चाहा मगर कामयाब न हो सकी। वो फिर से उसकी कलाई पकड़ चुका था। बार बार मुझे खुद को छूने के लिए मजबूर मत करो, उसने नरमी से कहते हुए इसकी कलाई छोड़ दी। आयात का चेहरा उसके अल्फाज पर सुर्ख हो गया। वो सोफे पर सिमट कर बैठ गई। मैं तुम्हें नहीं जानती, मुझे यहाँ क्यों लाया गया है, मुझे वापस जाना है। उसने आंसू भरी आंखों से उसे देखा तो वो बेसाख्ता नज़र चुरा गया। जाने के बारे में अब सोचना भी मत। मेरे और तुम्हारे दरमियान बहुत कुछ ऐसा है जिससे तुम अनजान हो। तुम अनजान ना रहो, इसीलिए तुम्हें लाया गया है। इसी तरह कसूरवार को सज़ा भी मिल जाएगी। कसूरवार?
कौन? तुम किसकी बात कर रहे हो? उसने खुद को संभाल कर पूछा। डॉक्टर मुस्तफ़ा, जिसकी वजह से तुम्हें आज ये दिन देखना पड़ा। उसका लहजा एकदम सर्द हुआ। आयात के रगों पे में एक सर्द सी लहर दौड़ गई। बाबा? मेरे बाबा ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? सुन सकोगी? ठीक है, सुनो। उसने बोलना शुरू किया। उसके चेहरे पर पथरीले तासुरात छाए। इसके लबों से अदा होने वाले अल्फाज आयात के वजूद को झिझोड़ रहे थे। जब वो अपनी बात मुकम्मल कर चुका तो आयात की हालत ऐसी थी कि जैसे जिस्म में से जान निकल चुकी हो। क्या वो सच कह रहा है? आयात ने सोचा, मगर उसने जान लिया। मैं तुम्हें सबूत दिखाऊंगा, तब तुम्हें मेरी बात का यकीन आएगा, उसने कहा। गलती बाबा की है तो तुम मुझे क्यों सज़ा देना चाहते हो? तुम्हारे बाप को मारना होता तो कब का मार चुका होता। उसके लिए असल सज़ा यही है कि तुम यहाँ रहो, उससे दूर, और वो तुम्हें देखने को भी तरसे। उसका लहजा पथरीला हुआ। देखो प्लीज़ मुझे जाने दो। अब कि उसका लहजा मुल्तजियाना हुआ। वनजान बना अपने सेल फ़ोन पर कुछ टाइप कर रहा था। कुछ देर तक वो उसे देखती रही, फिर जब बोली तो उसका लहजा तेज़ था। मुझे जाने दो वरना मैं ख़ुदकुशी कर लूँगी, फिर तुम बदला लेते रहना। उसका लहजा और अल्फाज सालार खान को चौंकाने के लिए काफ़ी थे। कुछ देर वो गहरी नज़रों से उसे देखता रहा, जो उसके ज़ब्त का इम्तिहान बनी बैठी थी। दिल तो चाह रहा था कि मुस्तफ़ा अहमद की बेटी पर ताज़ा हवा भी बंद कर दे, उसकी सांसों को भी कैद कर दे। तुम ऐसे नहीं जा सकती, जाओगी ज़रूर जाओगी, मगर जाने से पहले तुम्हें मुझसे निकाह करना होगा। सालार खान की बात सुनकर वो उछल पड़ी। ये क्या बकवास है? ये बकवास नहीं, ये मेरा तुम्हारे बाप से बदला होगा। वो उसके चेहरे के बदलते रंगों को बगौर देख रहा था। मैं हरगिज़ तुमसे निकाह नहीं करूँगी, उसने कतियत से कहा। ठीक है, मैं अभी दो बंदों को भेजता हूँ, फिर इस बंद कमरे में जो कुछ तुम्हारे साथ होगा उसकी वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो जाएगी। तुम और तुम्हारा बाप किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं रहोगे। खुदकुशी तो तुम दोनों ही करोगे, मगर ऐसी शानदार रुसवाई के बाद, उसने सफ़ाकी से कहा तो जी जान से लरज़ उठी। मैं कुछ देर में आता हूँ, अच्छी तरह सोच लो कि आगे क्या करना है, रसानियत से कहकर कमरे से बाहर निकल गया। आयात को रोना आ रहा था। अपनी ऐसी बेइज्जती का तो उसने सोचा भी नहीं था, ऐसी ज़िल्लत आमेज़ मौत। उसने उठकर दरवाज़ा चेक किया, लेकिन हस्ब तवक्का दरवाज़ा बाहर से बंद था। आंसू बहाने का सिलसिला रुक चुका था, पर कोई तदबीर समझ नहीं आ रही थी। इस मुश्किल से निकलने का कोई रास्ता सुझाई नहीं दे रहा था। आयात को उसकी सुनाई हुई कहानी पर यकीन भी नहीं आ रहा था, लेकिन वो इसके रहम करम पर थी। काश इस वक्त इसके पास इसका सेल फ़ोन होता तो वो अपने असातिज़ा से राब्ता करती कि वो इसकी मदद करने की कोशिश करे, लेकिन अफसोस इसका सेल फ़ोन गेस्ट हाउस के कमरे में रह गया था। खटके की आवाज़ पर इसने नज़र उठाई। सामने सालार खान कमरे में दाखिल हो रहा था। इस वक्त इसने कैमल कलर का शलवार सूट ज़ेबतन कर रखा था। निकाह के लिए तैयार है? उसने बेसाख्तगी से पूछा और पुरअसरार अंदाज मुस्कुराया। आयात को लगा कि इसके दिल की धड़कन डूब रही है, लेकिन ना तो इसके दिल की धड़कन डूबी, ना ही इसकी साँसें थमी और वो सालार के नाम हो गई। निकाह के वक्त आयात की तरफ से सालार का भाई समीर शाहनवाज खान और कज़िन अशमल खान शरीक थे। वो दोनों सालार से उम्र में बड़े लग रहे थे और दोनों हद से ज़्यादा संजीदा भी लग रहे थे। उनके चेहरे के तासुरात से लग रहा था कि वो मजबूरन इस निकाह में शरीक हुए हैं। उनके अलावा सालार के दो दूसरे कज़िन्स भी थे। निकाह के बाद निकाह ख्वाह के साथ वो चारों भी रुखसत हो गए, जबकि आयात पत्थर की बुत की तरह जामिद व साकित बैठी थी। उसका दिमाग कुछ भी सोचने समझने के काबिल नहीं रहा था। उठो, तुम्हें वापस छोड़ाऊँ। सालार खान की आवाज़ उसे बहुत दूर से सुनाई दी, लेकिन उसने उठने में देर नहीं की। सालार उसे गेस्ट हाउस से कुछ दूर छोड़ कर चला गया। जब वो अंदर पहुंची तो टीचर्स ने उसे देखते ही मलामत करना शुरू कर दी कि अगर उसे अपनी आंटी के घर जाना इतना ही ज़रूरी था तो टीचर से इजाज़त लेकर भी जा सकती थी। आयत की समझ में नहीं आया कि उन्हें क्या जवाब दे, क्योंकि उनकी बातें उसकी समझ से बालातर थी और इसकी ज़हनी हालत इंतहाई मखदूश थी। वो बिना कुछ अपनी सफाई में कहे अपने कमरे में आ गई। नूर वहाँ मौजूद ना थी। बाद अज़ा उसे मालूम हुआ कि नूर के घर से किसी के इंतकाल की खबर आ गई थी, वो वापस चली गई है। दूसरे रोज़ उसे तेज़ बुखार हो गया। उसने दवा ले ली, लेकिन दोबारा गेस्ट हाउस से निकलने की गलती नहीं की। जो कुछ उसके साथ गुजर चुका था उसका ख्याल आते ही इस पर कपकपी तारी होने लगती। क्या वाकई माजी में ऐसा ही हुआ था जैसा कि वो बता रहा था? सालार शाहनवाज खान, उसने लबों पर इस नाम को छुआ जो समात को अक्सर अजनबी लग रहा था। किसको बताऊं, किसे हम राज बनाऊं? तबीयत संभलते ही सोचों ने उसके गिर्द जाल बुनना शुरू कर दिया। ट्रिप पर मौजूद किसी लड़की ने इससे कुछ पूछने की जहमत नहीं की थी। टीचर्स की डांट से वो सब भी अपनी जगह चुप की चुप रह गई। मुसलसल सोचने के बावजूद भी वो किसी नतीजे पर नहीं पहुंची और फिर वो कॉलेज ग्रुप के साथ वापस आ गई। बाबा भी वापस आ चुके थे। इसकी कमज़ोर सेहत और जर्द रंगत देखकर परेशान हो गए। उन्होंने तो सोचा था कि सफ़र इसकी सेहत पर अच्छा असर डालेगा, पर वो तो कुमला कर रह गई। बाबा, ठंड की वजह से मुझे बुखार हो गया था, उसने उनकी तसल्ली के लिए कहा और वो उसे देख कर रह गए। तुम्हारी आंखें बहुत खूबसूरत है समरीन। उसके सामने बैठा शख्स खुद किसी से कम नहीं था। न वजाहत में न ज़हानत में शाहनवाज खान का प्यारा था तो ज़मर्द का लाडला इकलौता भाई। यही वजह थी कि शाहनवाज खान ने बालाज की पैदाइश के जश्न में समरीन और असफंदियार खान का रिश्ता तय कर दिया। उसे मालूम था कि इस रिश्ते के पीछे असफंदियार की मोहब्बत पोशीदा है जो वो समरीन से करता था, जिसकी गवाह इसकी गहरी सब्ज़ आंखें थी। उसकी आंखें जब भी समरीन पर उठी तो जगमगाने लगती थी। असफंदियार की ज़ुबान से अपनी तारीफ़ सुनकर समरीन की धड़कनों ने कभी शोर नहीं मचाया। उसने शादी के मुतालिक सोचा भी नहीं था। इसकी पूरी तवज्जो अपनी पढ़ाई पर थी। लाला ने इससे वादा किया था कि वो उसे यूनिवर्सिटी में दाखिला दिलवाएंगे।
सो वो जी जान से इम्तिहानों की तैयारी कर रही थी। फ़ारिग वक्त इसका बालाज के लाड उठाने में गुजरता था। असफंदयार का कारोबार मुल्क से बाहर भी फैला हुआ था, ताहम वो वादी में होता तो उसे सफ़ेद हवेली आए बगैर चैन नहीं आता था। वो समरीन का मामूजाद भी था। मामा मामी दोनों इंतकाल कर चुके थे। ज़मरद भाभी और असफंदयार दो ही बहन भाई थे, जैसे कि वो और शाहनवाज लाला। बालाज घर भर का लाडला था। बालाज दो साल का हुआ तो शाहनवाज खान की फैमिली को बढ़ाने के लिए समरीन ने दुनिया में आँख खोली। उन दिनों समरीन बीए के फ़ाइनल इम्तिहान की तैयारी कर रही थी। एक रोज़ उसकी मुलाकात मुस्तफ़ा अहमद से हुई। वो शाम के वक्त लाइब्रेरी में आई थी। उसे एक किताब की ज़रूरत थी जो इस वक्त मुस्तफ़ा अहमद के पास थी। दोनों में रस्मी सी बातचीत हुई। दोनों बाकायदगी से लाइब्रेरी आने लगे। किताबों और पढ़ाई से मुतालिक बातें करते करते दोनों दोस्ती के बंधन में बंध गए। समरीन को इसकी गहरी ब्राउन बोलती हुई आंखें अपने शहर में जकड़ने लगी। ऐसे में वो गहरी सब्ज़ आंखें पस मंज़र में चली जाती थी, जिनमें समरीन की मोहब्बत का समंदर ठाठे मारता था और जो समरीन की तालीम मुकम्मल होने का इंतज़ार कर रहा था कि इसके साथ हादसा हो गया। वो वादी से शहर जा रहा था कि उसकी जीप हादसे का शिकार हो गई और शदीद ज़ख्मी हालत में अस्पताल पहुंच गया। उसके साथ होने वाले हादसे की खबर मिलते ही ज़मरद और शाहनवाज़ खान अस्पताल के लिए रवाना हो गए। समरीन इन दिनों हॉस्टल में रहाइश पजीर थी, क्योंकि आने जाने में ही काफ़ी वक्त बीत जाता था। असफंदयार इस्लामाबाद के निजी हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज था। इसी ने शाहनवाज़ खान को मना किया था कि समरीन को कुछ ना बताया जाए, वो परेशान हो जाएगी। शाहनवाज़ खान ने असफंदयार के हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने के बाद समरीन को इस वाक़े के बारे में बताया। समरीन के हॉस्टल गाड़ी भिजवाई थी। असफंदयार की हालत देखकर वो भी परेशान हो गई। इसके बाएं बाजू पर प्लास्टर चढ़ा हुआ था। इतना कुछ हो गया लाला, और आपने मुझे इत्तला भी नहीं की, उसने शाहनवाज़ खान से गिला किया। असफंदयार ने मना किया था, इसलिए मजबूरी थी, शाहनवाज़ खान ने जवाब दिया। अलबत्ता वो असफन के लिए समरीन की फ़िक्रमंदी देख कर मुतमईन हो गए। दिल में जो खदशात थे वो मिट गए। असफन, आपने ऐसा क्यों किया? अब क्यों तड़क कर असफन की जानिब मुड़ी जो उसे देख कर मुस्कुरा रहा था। अरे भाई, उसे परवाह है तुम्हारी। असफन तुम्हें परेशान नहीं करना चाहता था, बस ये बात है। ज़मर्द भाभी ने बात समेटी और खाना लगने की इत्तला दी, जिस पर सब असफन के बंगले के डाइनिंग हॉल की जानिब बढ़ गए और फिर समरीन सब कुछ भुलाकर असफन की तीमारदारी में लग गई। वो एक हफ़्ता असफन की ज़िंदगी का खूबसूरत तरीन हफ़्ता था। उसे नहीं मालूम था कि ऐसे शब रोज़ इसकी ज़िंदगी में फिर नहीं आएंगे। वो वापस हॉस्टल जाने की तैयारी कर रही थी कि ज़मर्द भाभी ने उसे आने वाले दिनों की नवीद सुनाई। उसे अपनी समात पर शुबा हुआ। तुम जानती हो कि असफन का और तुम्हारा रिश्ता पहले ही तय है। मैं और तुम्हारे लाला चाहते हैं कि अब तुम दोनों की शादी हो जानी चाहिए ताकि तुम असफन के साथ रहते हुए उसका ख्याल रख सको और अपनी तालीम भी मुकम्मल कर सको।
तुम्हारे लाला कह कर गए हैं कि तुम शॉपिंग शुरू कर दो, शादी तो हम अपने इलाके में ही करेंगे, तुम शादी से चंद दिन पहले छुट्टियाँ लेकर आ जाना। ज़मर्द ने तो पूरा प्रोग्राम ही तरतीब दे रखा था। वो बहुत खुश भी दिखाई दे रही थी। समरीन ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला मगर कुछ कह ना सकी। ज़मर्द के खुश व बाश चेहरे, जोश और खरोश ने उसके लबों पर ताले डाल दिए। किस मुंह से वो लाला या भाभी के सामने मुस्तफ़ा का जिक्र करे, जबकि वो असफन की मंग थी। लाला ने कभी उसकी कोई बात नहीं टाली, पर यह कोई छोटी मोटी बात ना थी कि वो लाला से फरमाइश करती और लाला इसकी ख्वाहिश पूरी कर देते। रिश्ता तोड़ने पर तो इनके ख़ानदान में खून की नदियाँ बह जाती थी, पर वो अपने दिल का क्या करती जो मुस्तफ़ा के नाम की माला जपता था। उसे मुस्तफ़ा से मुलाकात का मौका भी नहीं मिल रहा था कि वो उससे मशवरा करती। असफन की तबीयत अब बेहतर थी, वो ऑफिस भी जाने लगा था, लेकिन ज़मर्द भाभी का फ़िलहाल जाने का कोई इरादा नहीं था। वो शादी की शॉपिंग मुकम्मल करके ही वादी जाना चाहती थी, सो वो रोज़ाना ही समरीन को लेकर शॉपिंग के लिए निकल जाती थी। असफन का ड्राइवर उनके हमरा होता था। समरीन ने सोचा कि वो असफन को मुस्तफ़ा के बारे में बता दे, मगर यहाँ भी उसे नाकामी का सामना करना पड़ा। शाम के वक्त वो लॉन में बैठी चाय पी रही थी और दिल ही दिल में इन जुमलों को तरतीब दे रही थी जो उसे असफन से कहने थे। लॉन में ही एक जानिब बालाज अपनी मानों से खेल रहा था। खामोशी की चादर में असफन की खूबसूरत आवाज़ ने शगाब डाला। मैंने सोच रखा है कि मैं तुम्हें शादी के बाद न्यूजीलैंड लेकर जाऊंगा, वहाँ बहुत हुसन है। मैं जब जब वहाँ गया हमेशा मैंने शिद्दत से तुम्हें वहाँ याद किया समरीन। उसके लहजे से मोहब्बत अया हो रही थी। वो हमेशा से ऐसा ही था, बहुत ख्याल रखने वाला। पर जाने क्यों समरीन के दिल में उसके लिए मोहब्बत पैदा ही नहीं हो पाई थी और अब वो मुस्तफ़ा से भी दस्तबरदार नहीं होना चाहती थी। मुस्तफ़ा मेडिकल के फ़ाइनल ईयर में था। बहुत सोचने के बाद भी उसे कोई हल नज़र नहीं आया। असफन बहुत देर तक आने वाले दिनों की बातें करता रहा, अपने मुस्तकबिल की बातें जो वो समरीन के साथ जीना चाहता था। समरीन ने कॉलेज जाना शुरू कर दिया। शादी की शॉपिंग मुकम्मल हो चुकी थी। जिस रोज़ असफन के हाथ का प्लास्टर खुला, उसके दूसरे रोज़ समरीन हॉस्टल लौट गई और वो सब लोग अपने इलाके में जाने के लिए रवाना हो गए। इन्हें शादी के इंतज़ामात करने थे जो कि ठीक एक महीने बाद होना थी। वो इसी शाम मुस्तफ़ा से मिलने के लिए उस रेस्टोरेंट में आ गई जहां मुस्तफ़ा इसका मुंतज़र था। उसकी ज़ुबानी तमाम हालात जानकर वो बेचैन हो गया। उसने समरीन से कहा कि वो शाहनवाज़ लाला से मिलकर अपना रिश्ता उनकी खिदमत में पेश करेगा, लेकिन इसकी बात सुनकर समरीन ने नफ़ी में सर हिलाया। वो कभी नहीं मानेंगे, बल्कि इन्हें ये बात मालूम हुई तो मुझे नज़रबंद कर दिया जाएगा। जबरन मेरी शादी असफन से करा दी जाएगी, क्योंकि शादी ना होने की सूरत में ख़ानदान में लाला और असफन की बहुत बदनामी होगी और आपके साथ भी न जाने क्या सलूक किया जाए। वो सहमे हुए अंदाज़ में बोल रही थी। उसे अच्छी तरह याद था, दो साल पहले उनके इलाके की एक लड़की ने दूसरे इलाके के लड़के से पसंद की शादी कर ली थी। दोनों रोपोश हो गए थे, लेकिन लड़की के भाइयों और मंगेतर ने उन्हें ढूंढ निकाला और फिर मौत के घाट उतार दिया। फिर क्या चाहती हो तुम? मुस्तफ़ा ने पूछा। अंजाम जानने के बावजूद मैं अपनी मनपसंद ज़िंदगी जीना चाहती हूँ।
और अपने मनपसंद हमसफ़र के साथ, और वो आप है मुस्तफ़ा, बिल्कुल अंजाम जानने के बावजूद। उसने बेखौफी से कहा। फ़ैसला हो चुका था, दोनों ने उसी शाम निकाह कर लिया। गवाहों की सूरत में मुस्तफ़ा ने अपने दोस्तों को एतमाद में ले लिया। निकाह के बाद समरीन वापस हॉस्टल चली गई और पेपर्स की तैयारी करने लगी, जबकि मुस्तफ़ा बैरून मुल्क जाने के लिए दोनों के कागजात बनवाने लगा। मुस्तफ़ा अपने वालिदैन की इकलौती औलाद था। इसके वालिदैन की दो साल पहले एक हादसे में वफ़ात हो गई। इसके वालिद इसके लिए काफ़ी जायदाद छोड़ कर गए थे। जिस दिन समरीन का आखिरी पेपर था, उसी शाम की फ़्लाइट से दोनों दुबई चले गए और वहाँ जाकर नई ज़िंदगी का आगाज़ किया। जबकि यहाँ वादी में जब शाहनवाज़ खान को ये मालूम हुआ कि समरीन हॉस्टल में मौजूद नहीं है, बल्कि इसका कहीं भी पता नहीं चल रहा, तो एक इश्तियाल की लहर इनके पूरे वजूद में फैल गई। रात तक इन्हें तमाम तफसील का इल्म हो चुका था और तमाम हकीकत जानने के बाद इनके कंधे झुक गए। वो ख़ुद से भी नज़र चुराते हुए अपने कमरे में बंद हो गए, लेकिन अगली सुबह इन्हें कमरे से निकलना ही पड़ा। असफंदियार खान ने खुदकुशी कर ली थी। शाहनवाज़ खान ने उसका सफ़ेद चेहरा और पथराई हुई आंखें देखी तो इन्हें ख़ुद पर ज़ब्त करना मुश्किल लगा। ज़मर्द को ख़ानदान की ख़वातीन ने घेरा हुआ था। इसकी आह व फ़िगा से हवेली गूंज रही थी। असफंदियार की हवेली में कोहराम मचा हुआ था। हर आंख अश्कबार थी। न जाने कैसे पूरी बिरादरी को समरीन की शादी की खबर हो चुकी थी। लोगों की तंजिया निगाहें शाहनवाज़ खान के वजूद को छेद रही थी और इसी लम्हे उन्होंने अपने रब से दुआ की थी कि वह इन्हें बेटी का बाप ना बनाए। असफंदियार के बाद मज़ीद एक माह वो वादी में रहे और अपने तमाम मामलात का निगरान अपने चचाजाद भाई जमाल खान को बना दिया, इस वक्त तक के लिए जब तक बालाज किसी लायक ना हो जाए, और ख़ुद मुँह छुपाकर नॉर्वेज आ गए। इनमें लोगों की नज़रों को सहने की हिम्मत ना थी, ना ही ये जुर्रत कि वह अपनी अजीज़ जान बहन को ढूंढ कर उसे ज़मीन में गाड़ दे। और यही मसला असफंद के साथ था। समरीन को तकलीफ़ देने के बारे में वो सोच भी नहीं सकता था, सो अपनी जान पर खेल गया। बस एक ज़मर्द थी जो ना तो समरीन को माफ़ कर सकी थी और ना ही उसे ढूंढ सकी थी ताकि इससे बदला ले सके अपने लाडले भाई की मौत का और अपने महबूब शौहर की जुदाई का, जो अपने बच्चों और बीवी को छोड़कर परदेस में जा बसा था। शायद इस तरह वो समरीन के किए की सज़ा खुद को दे रहा था। शाहनवाज़ खान के जाने के दो माह बाद ज़मर ने तीसरे बेटे को जन्म दिया, जिसका नाम उसने खुद ही सालार रख दिया, क्योंकि शाहनवाज़ खान को अब किसी भी मामले से कोई सरोकार ना था। ज़मर्द अपने तीनों बेटों के दिलों में समरीन के ख़िलाफ़ जहर उंडेलती रही, लेकिन नतीजा उसे बेटों के जवान होने पर मालूम हुआ। बालाज को अपनी फुप्पो के उठाए गए लाड अब भी याद थे। यही हाल समीर का था। अलबत्ता सालार जो सबसे छोटा था वो समरीन के नाम से भी चिढ़ता था। अपने मामू की मौत का ज़िम्मेदार वो समरीन को ठहराता था और उसके बाप की शफ़क़त से महरूमी की वजह भी समरीन ही थी। ज़मर्द हर साल बच्चों को शाहनवाज़ खान से मिलवाने।
मिलवाने नॉर्वे ले जाती थी। जवान होने पर बेटे खुद ही जाकर मिल आते थे। अगर ना भी जाए तो बाप ने कभी पुकारा नहीं था। बालाच की शादी तय होने पर ज़मर्द ने बहुत आस के साथ शाहनवाज़ को लौटने का कहा, लेकिन शाहनवाज़ ने इनकार करके उन्हें मायूस कर दिया। यही हाल समीर की शादी पर हुआ। यही वो हालात थे जो ज़मर्द के दिल में मौजूद समरीन की नफ़रत को कम नहीं होने दे रहे थे। वो तो इस बात से भी बेखबर थी कि सालार खान ने दिल में क्या ठान रखी है। बीबी जान, ये अच्छा नहीं किया सालार ने, बालाच ने बहुत संजीदे कहा। क्या मतलब है, क्या अच्छा नहीं किया? ज़मर्द ने पैर दबाती सबूही को जाने का इशारा किया और फिर भरपूर तवज्जो से शानदार वजाहत रखने वाले बेटे को देखा। एक सोलह सत्रह साल की लड़की को उठवाया था उसने और फिर शाम को उस लड़की से निकाह करके उसे वापस भिजवा दिया। मुझे बहुत देर से मालूम हुआ, वरना मैं उसे मनमानी ना करने देता। निकाह में गवाह के तौर पर उसने समीर और अशमल को और लड़की के वली के तौर पर ज़मान को बुलाया था। मुझे समीर से ही सारी हकीकत मालूम हुई है। दिल आ गया होगा सालार का उस पर। ज़मर्द ने लापरवाही से कहा तो बालाच ने लब भींच लिए। सालार अपनी माँ का बहुत लाडला था। ज़मर्द इस पर ज़्यादा तवज्जो देती थी कि शायद इस तरह उसे बाप की कमी महसूस ना हो और इसी लाड प्यार की वजह से बहुत ज़िद्दी और ख़ुदसर हो गया। ज़मर्द ने उसे बहुत छूट दे रखी थी। अब भी बालाच की बात को उन्होंने संजीदगी से नहीं लिया था, ना ही उनका सालार से किसी किस्म की बाज़परस का इरादा था। यूँ भी वो अभी ज़ेर तालीम था, इस्लामाबाद की यूनिवर्सिटी से एम बी ए कर रहा था। उसका इरादा बिज़नेस संभालने का था। ज़मर्द ने इसके लिए अपनी खालाज़ाद बहन की बेटी पसंद कर रखी थी। सालार के निकाह का सुनकर उन्हें कोई धचका नहीं लगा। उनका ख्याल था कि वक्ती उबाल है, कुछ अरसे गुजर जाने के बाद वो खुद ही उस लड़की को तलाक दे देगा। और जब वो वीकेंड पर सालार ने आकर उन्हें तफसील बताई तो दंग रह गई। वो लड़की आयात मुस्तफ़ा है बीबी जान, बाबा की बहन की बेटी। वो सोफे पर टांग पर टांग रखे इत्मीनान से काजू खाते हुए बोला, तुम्हें इसके बारे में कैसे पता चला? ज़मर्द ने सरसराती आवाज़ में पूछा। दो साल पहले मेरे एक दोस्त के ज़रिए मुझे मालूम हुआ था कि वो लोग पाकिस्तान शिफ्ट हो गए हैं। मैं बस मौके की तलाश में था। उसने झुककर प्लेट मेज़ पर रखी। फिर तुमने उसे जाने क्यों दिया? दोबारा कैसे ढूंढोगे? ज़मर्द ने बेकरारी से पूछा। वो बहुत छोटी है बीबी जान और हमारी नफ़रत का बोझ बहुत ज़्यादा है। मैंने उसे दो साल की छूट दे दी है। वो दो साल के बाद मैं उसे फिर से ऐसे ही ढूंढ लूँगा जैसे अभी ढूंढा था। वो बात ख़त्म करके उठ खड़ा हुआ। कमरे से बाहर निकलते हुए वो रुका और मुड़कर संजीदगी से गोया हुआ, बाबा की बहन का एक हादसे में इंतकाल हो चुका है। वो ज़मर्द के चेहरे की जानिब देखे बिना बाहर निकल गया और ज़मर्द सकते की कैफियत में कितनी ही देर तक इस दरवाजे को देखती रह गई जहाँ से वो बाहर निकल कर गया था। मुस्तफ़ा, मुझे लाला बहुत याद आते हैं। बालाच और समीर भी न जाने वो लोग मुझे याद करते होंगे या नहीं। ज़मर्द भाभी तो मुझसे नफ़रत करती होंगी या शायद बहुत नाराज़ होंगी। वो खोए खोए लहजे में बोल रही थी। उसकी उंगलियां आठ साल आयात के बालों को सहला रही थी जो कि नींद की वादी में डूब चुकी थी। दस सालों में वो ये बात हज़ार बार दोहरा चुकी थी।
उसे असफन भी याद आता था। उसे डर था कि वो पाकिस्तान जाएगी तो वो उसे मार दिया जाएगा। इसके शौहर और बेटी को भी ज़िंदा नहीं छोड़ा जाएगा। वो जीना चाहती थी, मगर मुस्तफ़ा की संगत में आयात को अपनी नज़रों के सामने बड़ी होते हुए देखना चाहती थी। मैं तुमसे कई बार कह चुका हूँ कि तुम अपने लाला को टेलीफोन करो और उनसे माफ़ी मांगो। मुझे उम्मीद है कि वो तुम्हें माफ़ कर देंगे। समरीन, मुस्तफ़ा अहमद ने कई मरतबा की दोहराई बात फिर से कही। समरीन ने नफ़ी में सर हिला दिया था। वो ढूंढ लेंगे और फिर मार डालेंगे हम तीनों को। खौफ इसका पीछा छोड़ता ही नहीं था और इसी खौफ के ज़ेर असर वह आयात का साया बनी रहती थी। मुस्तफ़ा जब तक घर ना आ जाता, वो जले पैर की बिल्ली बनी रहती। इस बात से बेखबर के जिन अफराद का खौफ उसे चैन नहीं लेने देता, वो दोनों तो खुद पर्दा किए हुए थे। एक ने मिट्टी का पर्दा ओढ़ लिया था और दूसरा, उसका अज़ीज़ जान भाई अपनी दुनिया में मौजूद हर रिश्ते, हर ताल्लुक से पर्दा करके नॉर्वे जा बैठा था, क्योंकि उन दोनों मर्दों में यह ज़रूरत नहीं थी कि वो समरीन से उसकी ज़िंदगी और खुशियाँ छीन सके, लेकिन समरीन इस बात से बेखबर थी और बेखबर ही रही। शब व रोज़ अपनी रफ्तार से आगे बढ़ रहे थे। इस रोज़ समरीन इम्तिहानी मरकज़ से आयात को लेने आई थी। आयात का मैट्रिक का आखिरी पर्चा था। समरीन के पास ड्राइविंग लाइसेंस था और वो ख़ुद गाड़ी ड्राइव कर रही थी। आयात पैसेंजर सीट पर बैठी माँ से बातों में मसरूफ़ थी। समरीन इसकी बातों का जवाब दे रही थी। जाने कैसे इससे चूक हुई। उसकी छोटी सी कार सामने से आने वाली बड़ी गाड़ी की टक्कर से उछलती हुई दूर जा गिरी। समरीन का जहन अंधेरे में उतरने लगा। उसे आखिरी ख्याल अपने साथ बैठी बेटी का आया था, जिसकी चीख इसकी समात ने सुनी थी। उसके बाद अंधेरे की दबीज चादर इसके इर्द गिर्द फैल गई। उन दोनों को उसी प्राइवेट हॉस्पिटल में लाया गया जहाँ पर मुस्तफ़ा मसीहाई करता था। समरीन का बेजान लाशा देखकर उसके हवास जाते रहे। आयात ज़ख्मी और बेहोश थी। दूसरे डॉक्टर्स ने उसे संभाला। रात तक उसे होश आ गया और वो अपनी माँ को याद करके रोने लगी। डॉक्टर मुस्तफ़ा की कॉलीग फातिमा रज़ा उसे संभालने लगी थी। दो दिन बाद उसे डिस्चार्ज कर दिया गया। हॉस्पिटल से सीधे वो अल मखतूम आए थे। इनके पाकिस्तान के लिए फ़्लाइट थी। समरीन इनके साथ थी, मगर ताबूत में सोई हुई। समरीन की ख्वाहिश के मुताबिक उसकी तदफीन पाकिस्तान में उसके अपने आबाई वतन में होनी थी और तदफीन के बाद मुस्तफ़ा अहमद ने कराची में रहाइश इख्तियार कर ली। ज़िंदगी में जैसे इनके लिए कोई रंगीनी बाकी नहीं रही थी। जो ही नज़र आयात पर पड़ी, वो जीने और मुस्कुराने की तगोदौ करने लगते। समरीन के बाद आयात भी कम गो हो गई थी। मुस्कुराना तो भूल ही गई। उसे ज़िंदगी की जानिब वापस लाने के लिए मुस्तफ़ा अहमद को बड़े जतन करने पड़े थे। उन्होंने कराची के कॉलेज में उसका दाखिला करवा दिया। कॉलेज के माहौल ने भी उसे ज़िंदगी की जानिब लौटने में मदद की थी। वक्त गुजरता रहा। वो सेकंड ईयर में आ गई। कॉलेज की ज़्यादा लड़कियाँ इसकी खूबसूरती पर फ़िदा थी तो बकिया लड़कियाँ इससे हसद करती थी। इनमें एक नूरुलैन भी थी जिसने मौका मिलने पर उसे डस लिया और ये इसकी ज़िंदगी में रूनुमा होने वाला दूसरा हादसा था। अठारह साल लड़की ने बड़ी मुश्किल से ख़ुद को इस काबिल किया था कि वो ख़ुद पर बीते।
हादसे से अपने बाप को बेखबर रख सके, क्योंकि वो जानती थी कि ममा के बाद बाबा की ज़िंदगी में खुशी नाम की कोई चीज़ थी तो वो आयात मुस्तफ़ा इनकी बेटी थी। उसे खौफ था कि बाबा को इस वाक़े के बारे में इल्म हुआ तो जी नहीं पाएंगे। पिछले साल ही तो उन्होंने उसकी निस्बत तय की थी अपनी कज़िन के बेटे इबाद के साथ, जो शारजा में मुकीम थे, और आज बाबा कह रहे थे कि इबाद शादी के लिए पाकिस्तान आने की कोशिश कर रहा है। वो उंगलियां चटकाते हुए सोचने लगी कि किस तरह इस शादी को टाले, लेकिन उसे कोई बहाना ना सूझा तो वो उठकर किचन में आ गई ताकि बिखरे काम समेट सके। मैं चाहती हूँ कि अब तुम शादी कर लो। मैंने आपा गुल से ज़रमीन के लिए कहा था, अब वो मुझ पर दबाव डाल रही है कि लड़की की शादी की उम्र हो गई है। ज़मर्द ने गुफ्तगू का आगाज़ किया तो वो इन दिनों बहुत उखड़ा उखड़ा सा रहता था। बीबी जान, आपको ये बात मुझे पहले बताना चाहिए थी। क्या आपने ज़रमीना के लिए बात की है? मेरा फ़िलहाल शादी का कोई इरादा नहीं है। आप आपा गुल से कहिए कि वो अच्छा रिश्ता देखकर ज़रमीना की शादी कर दे। इसकी रोशन पेशानी की सिलवटें इसकी नागवारी का पता दे रही थी। तुम समरीन की बेटी की वजह से ऐसा कह रहे हो ना? ज़मर्द का लहजा एकदम तुंद हुआ। समीर ने इन्हें बताया था कि वो लड़की बला की हसीन है। आप क्या समझ रही है, मैंने उसके इश्क की वजह से उससे निकाह किया है? मैं उसके बाप से बदला लेना चाहता हूँ। जैसे इसने हमारे ख़ानदान को बर्बाद किया है, ठीक वैसे ही मैं उसे भी बर्बाद कर दूँगा। उसके लफ्ज़ों में जहर भरा हुआ था। मेरी तसल्ली जब ही होगी जब तुम ज़रमीना से निकाह कर लो। रुखसती जब तुम कहोगे तब करवा लेंगे। ज़मर्द की बात सुनकर उसने कुछ देर बगौर माँ का चेहरा देखा और फिर असबात में सर हिलाया। ठीक है, जो आपके दिल में आए वो कीजिए। उसका लहजा सर्द था, मगर ज़मर्द ने परवाह नहीं की और फिर इसने बालाच से जाने क्या कहा कि बालाच ने ज़मर्द को निकाह के बजाय मंगनी पर रजामंद कर लिया। यूँ एक और मासूम लड़की सालार के नाम की पाबंद हो गई। दोनों में से एक भी इसके दिल की मकीन नहीं थी। ओह, तो ये है सारी बात जो तुम मुझसे छुपा रहे थे। फ़हद ने इसकी बात सुनकर सर हिलाया। तुमने इससे निकाह इसलिए किया है कि इसके बाप को बिल्कुल वैसे ही चोट पहुंचा सको जैसे कि तुम्हारे बाबा को चोट लगी थी। ऑफ कोर्स वो कहीं खोया हुआ था, लेकिन उस लड़की की क्या गलती है सालार? उसने तो तुमसे मोहब्बत नहीं की जैसे कि उसकी माँ ने की थी। फिर तुम उसे क्यों बदले की आग में झोंकना चाहते हो? फ़हद को अनदेखी लड़की से हमदर्दी महसूस हुई। तुम्हें इससे हमदर्दी क्यों हो रही है? सालार को इसकी बातें फजूल लगी थी। मुझे तो इससे भी हमदर्दी महसूस हो रही है जिससे तुमने मंगनी कर ली है। क्या तुम उसे पसंद करते हो? फ़हद ने पूछा। मैंने कभी उसे गौर से भी नहीं देखा, उसने लापरवाही से कहा। फिर तुम पहले कैसे रुखसत कराना चाहोगे? इसकी संजीदगी रुखसत हो गई थी। आयात को, और मुझे मालूम हो चुका है कि वो किस शहर में है, पता भी जल्द मालूम कर लूँगा। सालार के चेहरे पर तफक्कुर की एक लकीर थी। मिल जाएं तो मुझे ज़रूर बताना। मैं अपने अंदर उनसे मिलने की ख्वाहिश पैदा होते देख रहा हूँ। तुम जो कि जूता तक अपनी पसंद का पहनते हो, तुमने एक ऐसी लड़की को बीवी बनाया है जिससे तुम नफ़रत करते हो या फिर नफ़रत करना चाहते हो। मैं ये भी देखना चाहता हूँ कि तुम्हारी नफ़रत कितनी ज़ोरावर है। फ़हद का लहजा न जाने क्यों तुल्क हो गया, जिसे सालार ने शिद्दत से महसूस किया, लेकिन खामोश रहा। दस दिन की गैर हाज़िरी के बाद आज वो कॉलेज आई थी। पेपर्स की तारीख आ गई थी और वो एडमिट कार्ड लेने आई थी। बाबा एक सेमिनार में शिरकत के लिए इस्लामाबाद गए थे। उसका इरादा हिना के घर जाने का था। उसकी तबीयत ख़राब थी। वो काफ़ी दिनों से कॉलेज से गैर हाजिर थी। आयात के टेलीफोन पर उससे बातचीत होती रहती थी। यहाँ हैदराबाद में इसकी हिना से ही दोस्ती थी। कराची वाली सहेलियों से ताल्लुक़ इसी वक्त टूट गया था जब उन्होंने कराची छोड़ा। बाबा के सामने उसे ड्रामा करना पड़ा था कि उसे कराची की आबो हवा रास नहीं आई, उसका दिल कराची में नहीं लगता। सो बाबा ने इसके दबाव में आकर कराची छोड़ दिया और हैदराबाद आ गए। अब दो साल गुजर जाने के बाद उसने कॉलेज गेट के सामने सालार को देखा था। उसे लगा उसने मौत को देख लिया हो और वो सख्त ज़हनी इंतशार का शिकार हो गई थी। उसे कोई रास्ता भी सुझाई नहीं दे रहा था। वो अपनी ज़ात से बाबा को कोई दुख नहीं देना चाहती थी, लेकिन उसे ये भी मालूम था कि जल्द या बदेर इसकी ज़ात से बाबा को बहुत दुख मिलने वाला है और वो कुछ नहीं कह पाएंगी अपने बचाव में। और इबाद को जब मालूम होगा कि उसकी मंगेतर किसी की मनकोहा है तो क्या सोचेगा इसके बारे में। वो रिक्शे में बैठे बैठे आने वाले वक्त के बारे में सोच रही थी। अपने नाम की पुकार सुनकर उसने रिक्शे से बाहर झांका। उसे लगा जैसे इसकी रगों में खून जमने लगा हो। रिक्शे के साथ साथ सिल्वर प्राडो चल रही थी। खिड़की का शीशा गिराए वो सालार खान ही था जो उसे उसके नाम से पुकार रहा था। आयात, रिक्शा रुकवाओ, तेज़ लहजे में बोल रहा था। तेज़ चलाओ भाई, ये ये लोग मुझे नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, खुदारा तेज़ चलाओ, उसने चीख कर रिक्शा वाले से कहा। रिक्शा वाले ने एक नज़र सालार खान और उसकी गाड़ी पर डाली और फिर रिक्शे की रफ्तार बढ़ा दी, मगर वो जानता था कि उसका रिक्शा सालार की बड़ी गाड़ी का मुकाबला नहीं कर पाएगा, सो इसने पतली गली में रिक्शा मोड़ लिया। इतनी कम चौड़ाई वाली गली में सालार की गाड़ी दाखिल ही नहीं हो सकती थी। दूसरी जानिब सालार अपने बाल नोच कर रह गया। इतनी इतनी छोटी छोटी गलियों में प्राडो का दाखिल होना मुमकिन नहीं था। सालार ने सड़क के किनारे प्राडो रोक दी। उसे अफसोस था कि वह आयात तक नहीं पहुंच पाया। साथ ही ये तसल्ली भी थी कि वो हैदराबाद में ही है। आयात जब हिना के घर पहुंची तो हिना उसका इंतज़ार कर रही थी। आयात वापसी के ख्याल से बहुत खौफजदा थी। हिना को इसका घबराया हुआ अंदाज़ तशवीश में मुब्तला कर रहा था। उसने बहाना बना दिया कि कुछ लोफर लड़के उसके रिक्शे का पीछा कर रहे थे, इसलिए वो परेशान है। उसकी परेशानी देखकर हिना ने उसे रात तक के लिए रोक लिया। रात के खाने के बाद वो अपने भाई के साथ गाड़ी में उसे घर छोड़ने आई थी। घर की चार दीवारी में पहुंचकर आयात ने सुकून का सांस लिया, मगर अब सुकून उसके मुकद्दर में नहीं था।
दूसरे रोज़ सुबह ही बाबा वापस आ गए और शाम की फ़्लाइट से इबाद भी पाकिस्तान आ गया उसे ब्याहने के लिए। फुप्पू कैसी है? उसने चाय से फारिग होकर पूछा। फ़ाइन, उन्होंने मुझे ये कहकर भेजा है कि बाद तुम शादी की तैयारियाँ करो, आयात के पेपर्स बनवाओ, निकाह तक मैं भी पाकिस्तान आ जाऊँगी, उसने माँ के अल्फाज दोहराए। आयात की मुस्कुराहट फीकी पड़ गई। निकाह के ज़िक्र पर उसे सालार खान याद आ गया। सालार खान ने उसके लिए अजनबी था, जबकि इबाद के साथ इसका बचपन गुजरा था। दुबई में दोनों एक ही स्कूल में ज़ेर तालीम रहे। इबाद इससे सीनियर था। स्कूल में आयात का ख्याल रखना उसकी ही ज़िम्मेदारी थी। चाय के बाद इबाद बाहर चला गया। हैदराबाद में उसका एक फेसबुक फ्रेंड रहता था, वो इसी से मिलने गया। बाबा उसे खाने पर एहतमाम करने का कहकर क्लिनिक चले गए। खाना पकाते हुए वो यही सोचती रही कि उसे अगला कदम क्या उठाना चाहिए। सालार के निकाह में होते हुए वो इबाद से निकाह कैसे कर सकती है और सालार उसे कभी नहीं छोड़ेगा, वो ये जान चुकी थी। रात के खाने के बाद उसने बाबा और इबाद को चाय बनाकर दी और ख़ुद लॉन में आकर टहलने लगी। मौसम अब बदल गया था। उसने नज़र उठाकर आसमान पर चांद को ढूंढने की कोशिश की, तभी उसे अपनी पुश्त पर आहट महसूस हुई। उसने मुड़कर देखा, इबाद इसके पीछे आकर खड़ा हो गया था। इबाद को देखकर वो मध्यम से मुस्कुराई। कुछ नहीं, बस यूं ही मुझे ख्याल आया था कि आसमान पर चांद कितना तन्हा होता है, उसने धीरे से कहा तो इबाद इसकी बात पर मुस्कुरा दिया। पर वो जो चांद ने सितारों की महफिल सजा रखी है, वो क्या? वो तो बस जी को बहलाने का सबब है, वरना सितारे कब चांद की हमनुमाई कर सकते हैं। हाँ, जैसे कि ज़मीन पर तुम, कोई तुम्हारे हुस्न की बराबरी कैसे कर सकता है? इबाद की आवाज़ जज्बात की शिद्दत से बोझल हुई। न जाने क्यों मुझे वहम हो रहा है आयात कि तुम बदल गई हो या फिर किसी बात को लेकर परेशान हो। तुम्हें याद है ना आयात, हम दोनों पहले बहुत अच्छे दोस्त हैं। तुम मुझसे सब कुछ शेयर कर सकती हो, हर प्रॉब्लम। इबाद ने रसानियत से कहा। इबाद, दरअसल वो हिचकिचाई, मैं अभी शादी के लिए तैयार नहीं हूँ। आयात की बात सुनकर इसका रोशन चेहरा पल भर में तारीक हुआ। कोई और वजह भी है? उसके दिल में कई अंदेशे जाग उठे। मैं फ़िलहाल कुछ बता नहीं सकती, बस आप मेरी हेल्प करें। इसके आंसू पलकों की बाढ़ फलांग चुके थे। ओके, मैं मामू से बात कर लूँगा, तुम प्लीज़ रो मत। उसने पजमर्दगी से उसे दिलासा दिया। वो आयात से मोहब्बत करता था इस वक्त से जब वो बहुत छोटी थी और इसके साथ खेला करती थी और इस पर जबर नहीं करना चाहता था। अलबत्ता वो इस वजह को जानने का ख्वाहिशमंद ज़रूर था जो आयात के इनकार के पीछे थी और बहुत जल्द उसे वो वजह मिल गई। इबाद आयात से बात करने के दूसरे दिन ही लाहौर चला गया। वहाँ उसका दुधियाल आबाद था। अलबत्ता वो मुस्तफ़ा अहमद से बात करके गया था कि माँ की ज़िद पर वो यहाँ आया है, मगर वो फ़िलहाल शादी के मामले में नहीं पड़ना चाहता।
इस दिन वो बहुत खौफजदा थी। उसने छत पर से सालार के मुलाजिम को देखा था। वो गली के नुक्कड़ पर खड़ा था और पान वाले से कुछ पूछ रहा था। आयात फ़ौरन ही सीढ़ियों की जानिब लपकी और नीचे उतर आई। खौफ ने उसकी भूख प्यास मिटा दी थी। घर में छुप कर भी कैसे बैठती? उसका फ़िज़िक्स का प्रैक्टिकल था और उसका कॉलेज जाना लाजमी था। उस दिन उसने नाश्ता नहीं किया और सिर्फ चाय पीकर घर से निकल आई। कॉलेज लैब में भी उसका सर चकराता रहा, जिस्म पसीने से शराबोर रहा। प्रैक्टिकल के बाद उसने पानी पिया तो हवास कुछ बहाल हुए। उसने तय कर लिया कि घर जाकर बाबा से कहेगी कि उसे वापस दुबई ले चले, उसे अब यहाँ नहीं रहना। कॉलेज का गेट खुलने पर वो अपनी क्लास फेलो से अलविदाई कलमात कहे बिना ही बाहर निकल आई और सड़क पर ढीले ढाले कदमों से चलने लगी। अभी कुछ दूर ही पहुंची कि उसे लगा कि उसके नज़दीक गाड़ी का हॉर्न बजा है, मगर वो मुड़कर देख नहीं पाई क्योंकि कानों में सिर्फ साएं साएं की आवाज़ गूंज रही थी और फिर आंखों के सामने हर मंजर धुंधलाने लगा और फिर चारों जानिब अंधेरा छा गया। आखिरी एहसास यही हुआ कि वो सड़क पर गिरी थी और गिरने से पहले इसका सर किसी ठोस शय से टकराया था। सर के पिछले हिस्से में शदीद दर्द महसूस हो रहा था। वो करहा कर अपनी जगह से उठी। उसे याद आया कि वो तो कॉलेज से बाहर घर जा रही थी और रास्ते में बेहोश हो गई थी। जब उसे वो होश आया तो वो मैरून प्राडो में थी जो अपनी मंजिल की जानिब गामज़न थी। उसने अपना सर दोनों हाथों में थाम लिया था। वो पराडो की पिछली सीट पर थी। ड्राइविंग सीट पर सालार का ड्राइवर था और उसके साथ ही सालार खान विराजमान था। दोनों बेहद मुतमईन नज़र आ रहे थे। उसने गाड़ी से बाहर देखा। आसमान पर रात की तारीकी छा चुकी थी। चांद डूब चुका था। जा बजा तारे टिमटिमा रहे थे। इसके लबों से बेख्तियार सिसकी बरामद हुई। सालार खान ने तुरंत मुड़ कर उसे देखा। उसकी पेशानी पर एकदम कई बल नमूदार हो गए। कहाँ ले जा रहे हैं आप मुझे? मैं अपने बाबा के पास जाना चाहती हूँ। उसने बदिक्कत बात पूरी की। सर में दर्द हो रहा था। बेहतर होगा कि खामोशी से बैठी रहो। हमारा इलाका भी बहुत दूर है, लेट जाओ तो ज़्यादा बेहतर है। सालार खान का लहजा रूखा और सर्द था। गाड़ी रोको वरना मैं शोर मचा दूंगी। उसकी आंखें पानी से लबालब भर गई। शौक से शोर मचाओ, मुझे कोई एतराज़ नहीं। यूँ भी हम शहर से बाहर निकल चुके हैं। दूसरे, मेरे पास निकाह नामा मौजूद है, याद आया, तुम्हें दिखाऊँ? उसका लहजा इस्तिज़ाइया हुआ। प्लीज़ गाड़ी रोक दे अब के वो इजाज़त से बोली। उस रोज़ जब मैंने तुम्हें रिक्शा रोकने का कहा था तो तुमने मानी थी मेरी बात? नहीं ना? तो अब ये गाड़ी भी हवेली जाकर ही रुकेगी। उसे कुटेली नज़रों से देख रहा था। आयात ने पेशानी मसलते उसे देखा। वो फिर से विंडो स्क्रीन पर नज़रें जमा चुका था। आयात ने महसूस किया वो दो सालों में पहले से ज़्यादा वजिया हो गया था। उसकी रंगत भी पहले से ज़्यादा सुर्ख और सफ़ेद हो गई थी और उसकी आंखें आयात सर को दोनों हाथों से थामती हुई पिछली सीट पर आंखें मूंद कर दराज हो गई। उसकी बंद आंखों के गोशे से अश्क रवा था। इस वक्त सिर्फ बाबा का ख्याल दामन गीर था। इसके वक्त पर घर ना पहुंचने पर बाबा किस कदर परेशान हुए होंगे। अब तक वो इसकी तलाश में न जाने कहाँ कहाँ भटके होंगे। कहीं इनका बीपी ना बढ़ गया हो। एक साल से इन्हें ब्लड प्रेशर का आर्जा जो लाहक था। बाबा बहुत परेशान होंगे, उसने खुद कलामी की। इसकी आवाज़ सुनकर सालार ने बुलंद आवाज़ से कहा, इन्हें निकाह नामे की कॉपी भिजवाई जा चुकी है। इसका ड्राइवर सपाट तासुरात के साथ ड्राइविंग में मसरूफ़ था। वो खामोश हो गई। बाहर अंधेरे में देखते हुए न जाने कब आयात की आंख लग गई। दोबारा आंख खुलने पर उसने सयाह शीशों से झांका। रात अपने सफ़र पर गामजन थी। प्राडो मखसूस रफ्तार से सयाह तारकोल की सड़क पर रवां दवां। सड़क के दोनों अतराफ झाड़ियाँ दिखाई दे रही थी। बैक मिरर में आयात को देखकर सालार चौंका। फिर उसने कहीं से फ्लास्क बरामद किया और आयात की जानिब बढ़ाया। इसमें चाय है, पी लो, सैंडविच भी है। इसका लहजा आम था। आयात ने नफ़ी में सर हिलाया। मुझे नहीं चाहिए। उसने सीट की पुश्त से सर टिका कर आंखें बंद कर ली। सर की तकलीफ़ अब कम थी, लेकिन बोझलपन बदस्तूर था। सालार ने खामोशी से फ्लास्क अपनी जगह पर वापस रख दी। रात आधी से ज़्यादा बीत चुकी थी जब प्राडो अजीम शान हवेली में दाखिल हुई और अहाते में जाकर रुक गई। रात के इस पहर भी कई मुलाजिम मुस्तैद खड़े थे। गेट पर गनमैन भी मौजूद था। सालार खान ने उसकी जानिब का दरवाज़ा खोला। बाहर आओ, उसने कहा तो आयात दुपट्टा संभालती हुई बाहर आ गई। दिल खौफ से धड़क धड़क कर रहा था। मुलाजिम सर झुकाए खड़े थे। किसी ने भी सर उठाकर या चोर नज़रों से आयात की जानिब देखने की कोशिश नहीं की। सालार मजबूत कदमों से मरकज़ी इमारत की जानिब बढ़ रहा था। वो भी मरे मरे कदमों से उसके पीछे चलने लगी। इमारत में दाखिल होने से पहले सालार ने एक लहजे के लिए मुड़ कर देखा कि वो पीछे आ रही है या नहीं। हॉल नुमा जिस कमरे के वस्त में इस वक्त वो दोनों मौजूद थे, कमरा रकबे के लिहाज से काफ़ी बड़ा था। वहाँ का फर्नीचर मुनकश लकड़ी का था। दीवारों पर जाबजा कीमती तस्वीर आवेज़ा थी। रात के इस पहर मध्यम रोशनियों में हॉल का माहौल ख्वाबनाक लग रहा था। छत के दरमियान में बड़ा सा फानूस भी नस्ब था। सबोही सालार ने किसी को पुकारा और चंद सेकंड के बाद दाईं जानिब राहदारी से एक बेहद खूबसूरत लड़की बरामद हुई, जो मुलाजिमा लग रही थी। देखने में आयात की हमउम्र लग रही थी। जी खान, सबोही या आयात है, उसे अपने साथ ले जाओ। सुबह ज़रीन गुल से कहना कि उसे बीबी जान से मिलवा दे, बल्कि ऐसा करो, ज़रीन गुल से कहना वो सुबह पहले मुझसे मिल ले। इतना कहकर वो बाएं जानिब सीढ़ियों की तरफ बढ़ गया। सबोही ने उसे अपने साथ चलने का इशारा किया। अलबत्ता इसके दिल में खुदबुद हो रही थी। वो आयत के बारे में जानना चाह रही थी। हर दूसरी जवान लड़की सालार खान की मोहब्बत में गिरफ्तार थी। ये गलती सबोही की बहन रूही ने भी की थी। सबोही अच्छी तरह जानती थी कि सालार खान वो चांद है जिसकी तमन्ना तो हर कोई कर सकता है, मगर उसे हासिल कोई नहीं कर सकता। और ये बेतहाशा हसीन लड़की कौन थी जिसे सालार खान अपने साथ लेकर तो आया था, मगर रिहाइश के लिए मुलाजिमा के साथ भेजा था। बहरहाल सुबह तो हकीकत मालूम हो ही जाएगी, उसने दिल को तसल्ली दी। आयत इसके साथ जिस कमरे में आई वो काफ़ी कुशादा था, जहाँ कुछ फासले देकर चार सिंगल बेड्स रखे हुए थे। ये मुलाजमीन के सोने का कमरा था। ख़वातीन मुलाजमीन की इंचार्ज ज़रीन गुल थी। वो बेहद खूबसूरत चालीस साल ख़ातून थी। आज की शब वो गढ़ी शाह नवाज़ में मौजूद अपने घर गई हुई थी। अली सुबह उसे वापस आ जाना था। आयात खामोशी से एक बेड पर टिक गई। तुम्हारे लिए खाना लाऊं? सबूही ने पूछा तो आयात ने नफ़ी में सर हिला दिया। ऐसा करो, तुम आराम करो, इसने कहा और कमरे से बाहर निकल गई ताकि जलाल खान से मालूम कर सके सालार खान को किसी चीज़ की ज़रूरत तो नहीं। जलाल खान ख़ास मुलाजिम था, सालार खान का बॉडीगार्ड और ड्राइवर भी था। आने वाले लम्हों का खौफ आयात की रगों में खून मुंजमद कर रहा था। नींद कैसे आती? कुछ देर के लिए उसकी आंख लगी थी कि चिड़ियों के चहचहाने की आवाज़ से इसकी आंख खुल गई। उसने उठकर कमरे में तायराना निगाह डाली तो एक जानिब सुबह ही जाए नमाज पर नमाज अदा करती नज़र आई। उसने भी नमाज की नीयत से बिस्तर छोड़ा और नमाज फ़जर अदा करके उसने अपने लिए आसानी की दुआ की। दस बजे के करीब ज़री गुल कमरे में दाखिल हुई। उसने बगौर अपने सामने मौजूद लड़की को देखा जो कॉलेज की यूनिफॉर्म में मलबूस थी। उठो, चलो, तुम्हें बीबी जान बुला रही है, उसने सख्त लहजे में कहा। आयात खौफजदा अंदाज में अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। उसके सर में अब भी दर्द था, लेकिन वो बिला चूर चरा किए ज़री गुल के पीछे चल पड़ी। ज़री गुल उसे एक बेहद खूबसूरत ख्वाबगाह में ले आई, जहां जहाज़ी साइज़ बेड पर एक बेहद खूबसूरत नकोश की हामिल औरत अखबार पढ़ रही थी। बीबी जान, ये है वो लड़की जिसे खान लेकर आए हैं। ज़री गुल ने इसकी जानिब इशारा किया तो वो औरत जो उन दोनों की जानिब मुतवज्जह हो चुकी थी अपनी जगह से उठी और आयात के नज़दीक आकर खड़ी हुई। तो तुम हो मेरे दुश्मनों की औलाद। ज़मर्द की आंखों से शरारे निकल रहे थे। तुम्हारी माँ की खुदगर्जी ने मुझसे मेरा शहजादों जैसा भाई छीन लिया। उनका लहजा भी आग बरसा रहा था। लेकिन इस सारे किस्से में मेरा क्या कसूर था? उसने हिम्मत करके ज़ुबान खोली तो ज़मर्द के एक थप्पड़ ने उसे सुन कर दिया। उसकी आंखों से पानी बहने लगा। तुम्हारे आंसू मुझे बहुत सुकून दे रहे हैं। इस सुकून के लिए मैंने बरसों इंतज़ार किया है, ज़मर्द ने जहरीली मुस्कुराहट के साथ कहा और फिर ज़री गुल की जानिब मुतवज्जह हुई। ज़री गुल, उसे अपने साथ काम में लगा लो, हर काम कराओ इससे, और अगर गलती करे तो मुझे बताना। बस ये लड़की मुझे फ़ारिग नज़र ना आए, और हाँ, इसके नाप के कपड़े जलाल से कहो ला देगा। ज़मर्द के कहने पर ज़री गुल उसे अपने साथ ले आई। किचन में पहले ही दो मुलाजिमाएँ मौजूद थी। बड़े बड़े देगचों में खाना पक रहा था, जैसे दावत हो। बाद में उसे मालूम हुआ कि यहाँ खाना इतनी ही मिकदार में पकता है क्योंकि डेरे पर आने जाने वालों का तांता बंधा रहता है। उसे हवेली में आए एक हफ़्ता हो चुका था। इसी दौरान वो ज़मर्द के हाथों दो मरतबा पिट चुकी थी। सालार खान उसे दोबारा नज़र नहीं आया था।
सुबूही ने उसे बताया था कि वो दूसरे रोज़ ही शहर चला गया। इसका बिज़नेस कई शहरों में फैला हुआ था और वो ख़ुद ज़्यादातर कराची में रहता है। ज़मर्द के दोनों बड़े बेटों से अब तक इसका सामना नहीं हुआ था। उसे उन दोनों से भी किसी हमदर्दी की उम्मीद नहीं थी। बालाच और उसकी बीवी के बारे में मालूम हुआ था कि वो अपने बेटे के साथ इस्लामाबाद में रहते हैं। बालाच की सियासी मसरूफियात और कौमी असम्बली की रुकनियत की वजह से उसे वहाँ रहना पड़ता था, जबकि समीर अपनी माँ के साथ गढ़ी शाह नवाज़ में ही रहाइश पजीर था। उसका निकाह हो चुका था और रुखसती कुछ अरसे बाद होना थी। आयात का दिल चाह रहा था वो फूट फूट कर रो दे। एक मामूली गलती की पादाश में ज़मर्द ने उसकी कलाई बुरी तरह से मरोड़ी थी। ज़मर्द अपने कमरे की सफाई इसी से करवाती। सफाई के दौरान एक शोपीस इसके हाथ से गिर गया था, मगर टूटा नहीं था। ज़मर्द ये देखकर चील की तरह इस पर झपटी। आयात को लगा कि उन्हें गुस्सा तो किसी और बात का था, पर उन्होंने अपना गुस्सा आयात पर निकाला। कुछ देर पहले वो शाहनवाज़ खान से फ़ोन पर बात कर रही थी और इन्हें शाहनवाज़ खान की ही किसी बात पर गुस्सा चढ़ा था। तुमने ऐसा क्या किया था जो बीबी इस कदर बरहम हो गई? सबूही ने इसके हाथ पर आयोडेक्स मलते हुए नरमी से पूछा। तमाम मुलाजमीन को मालूम हो चुका था कि वो शाहनवाज़ खान की भांजी है और सालार खान ने इसके बाप से बदला लेने की खातिर उससे निकाह किया है। गुलदान मेरे हाथ से गिर गया था, पर टूटा नहीं था, उसने भर्राई हुई आवाज़ में कहा। आज उसे बाबा बहुत याद आ रहे थे और इबाद भी। वो दोनों इसके बारे में क्या सोचते होंगे? उसके बाबा से कोई राब्ता नहीं था। हवेली में फ़ोन तो था, पर वो लॉक रहता था। कोई और ज़रिया भी नहीं था कि वो बाबा से राब्ता कर पाती। इन दिनों हवेली में बालाच के बेटे की सालगिरह की तैयारियां उरूज पर थी। ज़मर्द ने अपने पोते की सालगिरह में शरीक होने के लिए शाहनवाज़ खान को पाकिस्तान आने का कहा था। शाहनवाज़ खान ने हर मर्तबा की तरह इस बार भी इनकार कर दिया और इसी बात का गुस्सा ज़मर्द ने आयात पर निकाला था। शाम तक बालाच की फैमिली भी शहर से आ गई। इसके अलावा दूसरे इलाकों से भी मेहमानों की आमद का सिलसिला शुरू हो चुका था। एक दराज कद खूबसूरत लड़की को दूर से दिखाते हुए सबूही ने उसे बताया था, इज़र नैन है, सालार की मंगेतर। सालार की पसंद से हुई है मंगनी? उसने बेइख्तियार पूछा। नहीं, ऐसी बात नहीं है। खान तो मंगनी के लिए भी बड़ी मुश्किल से रजामंद हुए हैं। वो दोनों बातें करते हुए किचन में आ गई, जहां ढेरों काम उनके मुंतज़िर थे। वो दोनों काम निपटाने लगी। आयात मेहमानों के लिए निकाले गए नए बर्तन साफ़ कर रही थी जब ज़मर्द किचन में दाखिल हुए। ए सुनो, उन्होंने आयात को पुकारा। जी, इसने नज़र उठाई। तुम किचन के अंदर रहकर ही काम करोगी, मेहमानों या सालार के सामने आने की ज़रूरत नहीं। वो कुटीले लहजे में बोलकर जरी गुल से मुखातिब हुई, जो मीठे पर सजावट कर रही थी। खाने में कितनी देर है?
बस तैयार है, लगवा रही हूँ। जरी गुल की बात सुनकर वो किचन से बाहर निकल गई, जबकि जरी गुल दूसरी मुलाजिमाओं के साथ डाइनिंग हॉल की जानिब चली गई। तकरीबन तमाम मेहमान जब खाने से फारिग होकर अपने अपने कमरों की जानिब चले गए, तब वो किचन से बाहर निकली। खाना भी उसने किचन में ही खाया था। अब वो अपने कमरे की जानिब जा रही थी। उसने ईशा की नमाज़ नहीं पढ़ी थी कि वो कब से आने वाली आवाज़ सुनकर उसे राहदारी में रुकना पड़ा। उसने मुड़कर देखा, वह एक दराज कद और वजिया शख्स था। नकोश में सालार की मुशाबहत नज़र आती थी। तुम आयात हो? वह आहिस्तगी से चलता हुआ इसके नज़दीक चला आया। इसके लहजे में इश्तियाक झलक रहा था। जी, उसने फंसी आवाज़ में जवाब दिया, अगर बीबी जान ने देख लिया तो बुरा हाल होगा। मैं बालाच हूँ, सालार का बड़ा भाई, तुमने मेरा नाम तो सुना होगा। वो आयात से मिलकर बहुत खुश नज़र आ रहा था। अम्मी अक्सर आपका और समीर खान का जिक्र करती थी। उसकी आंखों में नमी आ गई। तुम्हारे साथ सालार ने जो किया, मुझे उसका बहुत अफसोस है। निकाह से पहले अगर मुझे मालूम हो जाता तो शायद मैं उसे रोक लेता। मुझे तो कुछ अरसे पहले ही मालूम हुआ है कि जिस लड़की से उसने दो साल पहले निकाह किया था वो हमारी समरीन फुप्पू की बेटी है। उसने दिल के रफ्ता लहजे में कहा, फिर कदरे धीमी आवाज़ में पूछा, फुप्पू कैसी है? हम दुबई में थे जब उनकी एक्सीडेंट में डेथ हो गई थी, उसने बताया। ओह गॉड, सालार को ये बात मालूम है? उसकी पेशानी शिकन आलूद हो गई। जी हाँ, सालार खान ने मेरे बाबा से बदला लेने के लिए यह कदम उठाया है। उसने निकाह का लफ्ज़ इस्तेमाल करने से गुरेज़ किया। वो बहुत ज़िद्दी है, बीबी जान के लाड प्यार ने उसे खुद सर बना दिया है। मैं कोशिश करूँगा कि तुम्हारी तकलीफ़ों का मदावा कर सकूँ, बालाच इंतहाई नरम लहजे में बोल रहा था। आयात को देखकर उसका दिल दुख से भर गया। वो इसकी प्यारी फुप्पू की इकलौती निशानी थी। सालार की ज़िद ने उसे किस हाल में पहुंचा दिया। आयात का दिल चाहा कि फूट फूट कर रो दे। इन पत्थर जैसे लोगों में कोई उसका हमदर्द भी था जो इसकी माँ का जिक्र अच्छे लफ्ज़ों में कर रहा था। उसने सर हिलाया और कमरे की जानिब बढ़ने लगी, जबकि बालाच कितनी ही देर उसी जगह खड़ा सोचता रहा था। सालगिरह वाले दिन सुबह सुबह सालार भी पहुंच गया। ज़मर्द ने आज फिर हुक्म जारी किया था कि वो कमरे से बाहर ना निकले और आयात की समझ में आ गया कि वो ऐसा क्यों चाहती है। और फिर वो कमरे में बैठी नवाफिल अदा करके अम्मी की मगफ़िरत और बाबा की खैरियत के लिए दुआएं करती रही थी। आज अम्मी की बरसी थी और उसका दिल बहुत बोझल था। रात गए तकरीबन इख्तिताम पजीर हुई। कुछ मेहमान रात को ही रुखसत हो गए, बकिया मेहमान सवेरे रवाना हो गए थे। सबूही ने उसे बताया कि सुबह जाने वालों में सालार भी शामिल था, उसकी कोई अहम मीटिंग थी। जरी गुल की तरफ से आयात को किचन में काम करने की इजाज़त मिल गई। घर में अभी भी कई मेहमान मौजूद थे। आयात नाश्ते के लिए पराठे बना रही थी जब वो किचन में दाखिल हुई। इसके पीछे ही समीर भी था। वो किचन में पानी पीने आया था और अब फ्रिज खोल कर खड़ा था। सुनो, मेरे लिए बग़ैर मिर्चों का ऑमलेट बनाना। वो आयात से मुखातिब हुआ तो आयात ने चेहरा मोड़ कर देखा, वो ज़रमीना थी, सालार की मंगेतर, और वो आयात का होश रुबा हुसन देखकर दंग रह गई।
समीर लाला, ये कौन है? मुलाजमा तो हो नहीं सकती, उसने पुरयकीन लहजे में कहा। समीर को पानी पीते पीते अच्छो लगा। वो ये आयात है, बीबी जान तुम्हें इसके बारे में बेहतर बता सकती है। समीर इतना कहकर बाहर निकल गया। उसे मालूम था कि बीबी जान उसे खूबसूरती से टाल देगी और वो उनसे ज़्यादा सवाल जवाब नहीं करेगी। ज़रमीना कुछ देर आयात को तकती रही जो उसे नज़रअंदाज किए अंडे फेंट रही थी। फिर वो बाहर निकल गई। उसका रुख डाइनिंग हॉल की जानिब था। जिनकी नज़रों में हम नहीं अच्छे, जिनकी नज़रों में हम नहीं अच्छे, कुछ तो वो लोग भी बुरे होंगे। आज सुबह से ही मौसम हबस ज़दा था। ज़मर्द का मिजाज भी आज हद दर्जे बरहम था। सुबह वो उसे बुरी तरह झाड़ पिला चुकी थी। जब वो बोलने पर आती थी तो सिर्फ उसे ही नहीं, उसके वालिदैन को भी रगीद डालती थी। ये सोचे बिना कि उसकी माँ बरसों पहले ही दुनिया छोड़ चुकी है। उनके नश्तर जैसे अल्फाज आयात को रात गए तक रुलाया करते थे, पर यहाँ कोई ऐसा नहीं था जिससे वो शिकायत कर सकती। समीर को भी बालाज की तरह इससे हमदर्दी थी, पर वो माँ से डरता था, सो इसके मामले में ज़ुबान बंद ही रखता था। सालार खान ने तो पलट कर देखा ही नहीं था कि वो ज़िंदा भी है या मर गई। सब वही कदम गनीमत था जो मौका मिलने पर इसकी दिलजोई कर लिया करती थी। शाम को हवाओं के तेज़ झक्कड़ चलने लगे और फिर टपाटप बूंदें बरसने लगी। सब वही अलगनी से कपड़े उतारने भागी और वो जो अनाज साफ़ कर रही थी ज़मर्द की आवाज़ सुनकर खड़ी हो गई। पीछे सहन में जो जानवर बंधे हैं उनकी रस्सियाँ खोल कर उन्हें शेड के नीचे लाकर बांधो। इस वक्त कोई मर्द मुलाजिम घर पर नहीं है, तुम्हें ही करना पड़ेगा, वरना जानवर भीग कर बीमार हो जाएंगे। आयात गुम खड़ी रही। वो यह काम कैसे कर सकती थी? उसे तो जानवरों से बहुत खौफ आता था। हर साल घर पर कुर्बानी के लिए जो जानवर आता था वो इससे भी दूर दूर रहती थी। बाबा उसे समझाते थे कि जानवर के पास जाओ, इस पर हाथ फेरो, इसके चारे का ख्याल रखो, बहुत नेकी का काम है, मगर वो इस मामले में उनकी भी नहीं सुनती थी। उसे जानवरों से खौफ आता था। बहरी हो गई हो, खड़ी क्यों हो? जो कहा है उस पर अमल करो। ज़मर्द की आवाज़ से उसे हाल में खींच लाई और वो मुर्दा चाल चलती पिछले सहन में आ गई जहाँ जलथल का समा था और साथ ही तेज़ बू फैली हुई थी। हालांकि सुबह ताज़ा गुल ने सफाई की थी। बारिश के साथ साथ आयात की आंखें भी बरस रही थी। उसने दिल कड़ा करके एक एक करके तमाम जानवर शेड के नीचे बांध दिए। उसका दिल चाह रहा था कि ज़ोर ज़ोर से रोए। सालार खान, तुम्हारी आंखें क्यों ना फूट गई? ऐसा होता तो ना तुम मुझे देख पाते, ना साथ ला सकते। उसका एक काम ये भी बढ़ गया था, सुबह शाम सालार खान को कोसना जो उसे इस जहन्नुम में झोंक गया था। बादल तेज़ हवाओं के साथ बरस रहे थे। उसे ठंडक का एहसास होने लगा। सर्दी से होंठ कपकपा रहे थे। उसका पूरा लिबास भीग चुका था। काम ख़त्म करके वो अंदर आ गई। अपने कमरे तक आते आते वो बाकायदा कांप रही थी।
कमरे में कपड़े बदल कर वो बिस्तर पर दुबक गई और इस वक्त तक रोती रही जब तक नींद इस पर मेहरबान न हुई। सुबह वो फजर के लिए नहीं उठी, पर जब दिन चढ़े तक नहीं उठी तो ज़री गुल ने सबूही को उसे जगाने भेजा। इसका मूड बरहम हो चुका था। सबूही का दिल दुख से भर गया जब उसने आयात का माथा छुआ जो बुरी तरह तप रहा था। सबूही ने उसे चाय के साथ डबल रोटी खिलाने के बाद बुखार की दवा खिलाई थी कि वो शाम तक भली चंगी हो जाएगी, मगर ऐसा हुआ नहीं। उसका बुखार तूल पकड़ गया। तीन दिन तक जब घरेलू टोटकों के बावजूद इसकी तबीयत ना संभली तो ज़री गुल, जो कि मुलाजिमाओं की इंचार्ज थी, उसने बीबी जान के पास जाकर सूरत हाल बयान की। तब ज़मर्द को याद आया कि पिछले दिनों वो इन्हें नज़र नहीं आई थी। ज़मर्द ने ज़री गुल को इजाज़त दी कि वह आयात को डॉक्टर के पास ले जाए। सबूही और ज़री गुल इसे पिजारों में डॉक्टर के पास ले गई। डॉक्टर ने आराम की ताकीद के साथ मज़ीद कहा कि बुखार उतरने में चंद दिन मज़ीद लगेंगे। उसे नुकाहत भी बहुत हो गई थी। चंद रोज़ बाद बुखार उतर गया, सो इसने बिस्तर छोड़ दिया और इसी शाम सालार खान फ़हद इलियास के हमरा चला आया। यहाँ आकर दो दिन तो फ़हद ने खाने पीने और घूमने फिरने में गुजार दिए। ज़मर्द बहुत खुश थी। पहली मर्तबा उनकी हवेली में सालार का कोई दोस्त आया था, सो इसकी खातिर मदारात भी हो रही थी। ये अलग बात थी कि उसकी आमद का मकसद कुछ और था जो उसने तीसरे दिन उगल दिया। वो दोनों नाश्ते से फारिग हो चुके थे। यार भाभी दिखाई नहीं दी। सालार जो खिड़की से बाहर देख रहा था इसकी बात पर चौंक कर उसे घूरने लगा। मैंने कहा तो था तुमसे कि मैं आयात भाभी को देखने का ख्वाहिशमंद हूँ। उसने याद दिलाया। मुझे नहीं मालूम, होगी यही कही। सालार ने लापरवाही से कहा। उसे तो याद भी नहीं रहा था कि इस हवेली में उसकी मनकुहा भी बसती है। मालूम करो ना यार, वो कहाँ है? फ़हद बज़ीद हुआ। तुम यहाँ इसी मकसद से आए हो ना? सालार का लहजा दुरुस्त हुआ, मगर मुकाबिल फ़हद था चिकना घड़ा। इस पर सालार का मिजाज असरअंदाज नहीं होता था। हाँ ऐसा ही है, उसने फराख दिली से तस्लीम किया। फिर तुम्हें ये बात भी याद रखनी चाहिए कि उसकी यहाँ मौजूदगी के असबाब क्या है। उसने बेहद संजीदगी के साथ एक एक लफ्ज़ पर ज़ोर दे कर कहा। मुझे तो बस ये याद है कि वो मेरे यार के निकाह में है और तो कितना भटका इनकी तलाश में, इतना तो कोई अपने महबूब के लिए ही करता है। इसकी आंखों में शरारत नाच रही थी। ठीक कहा तुमने, मैंने ये सब अपनी माँ की मोहब्बत में किया है क्योंकि वो बदला लेना चाहती थी। उसने फ़हद की आंखों से छलकती शरारत को नज़रअंदाज किया। फिर तो मालूम करना पड़ेगा कि आया वो ज़िंदा है या बदले की नज़र हो गई। तीसरे दिन है हमें यहाँ आए हुए। मेरा ख्याल है कि तूने भी इन्हें नहीं देखा। फ़हद के ख़यालात सुनकर वो भी चौंका। पिछली दफ़ा जब वो एमल की सालगिरह पर आया था तब भी वो नज़र नहीं आई थी। शाम को इसके बारे में मालूम करूँगा। इस वक्त तो ज़रूरी काम से ज़मीनों पर जाना है। चलो उठो। उसने फ़हद को उठने का कहा और इसकी जानिब देखे बिना आईने के सामने खड़े होकर बाल ब्रश किए और फिर अपना सेलफोन उठाया और सिगरेट का पैकेट उठाकर दरवाजे की जानिब बढ़ गया। नाचार फ़हद को भी उठना पड़ा। शाम को जब वो वापस आए तो किसी से पूछने की नौबत नहीं आई। वो दोनों वापस आए तो काफ़ी थकन महसूस हो रही थी। दोनों लाउंज में ही बैठ गए। सालार ने जरी गुल से चाय लाने का कहा। उसने बीबी जान के मुतालिक इस्तफसार किया तो जरी गुल ने बताया कि वो साथ वाले गांव गई है अपनी किसी अजीज़ा की अयादत के लिए। चाय के इंतज़ार में फ़हद अपने स्मार्टफोन से दिल बहला रहा था, जबकि सालार सोफ़े की पुश्त से सर टिकाए आंखें मूंद कर बैठा था। तभी जरी गुल की आवाज़ ने दोनों की समाअत पर दस्तक दी। आयात, ये बादाम का हलवा टेबल पर रख दो। फ़हद ने सेलफोन के स्क्रीन से नज़र हटाकर उसे देखा और सहरज़दा रह गया। वो सालार से कम नहीं थी। बेहद हसीन चेहरा, मुतनासिब सरापा, उसके चेहरे की मासूमियत उसका प्लस पॉइंट थी। उसकी आंखों के गिर्द सयाह हल्के देख कर लग रहा था कि या तो बीमार थी या बीमारी से उठी थी। फ़ॉन कलर के आम से जोड़े में भी गज़ब की हसीन लग रही थी। फ़हद ने दिल में सोचा, लाला, एक न एक दिन तो तुझे घुटने टेकने ही पड़ेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वह एकदम सीधा हो बैठा। आयात बुरी तरह चौंकी और फिर हैरान हुई। मैं सालार का दोस्त हूँ। अब वो अपना तारुफ़ करवा रहा था, जबकि सालार बुरी तरह घूर कर फ़हद को देख रहा था। उसे फ़हद से इस जुर्रत की तवक्को नहीं थी। सच शुक्र कि बीबी जान मौजूद नहीं थी, वरना इन्हें बहुत बुरा लगता। सालार अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। आयात को उसने नज़रअंदाज करके जरी गुल को पुकारा। जरी गुल, मेरी और मेहमान की चाय कमरे में भेज दे। और फिर वो बिना रुके अपने कमरे के जाने पड़ गया। जाते जाते फ़हद को भी आंखों से इशारा करके गया और फ़हद जो आयात से तफसीली बात करना चाहता था, दिल महसूस के रह गया। लेकिन जब उसने कदम आगे बढ़ाए तो आयात की खूबसूरत आवाज़ ने उसके पैरों में बेड़ियाँ डाल दी। सालार खान से कहें कि मुझे मेरे बाबा के बारे में बताएं। मेरे बाबा खैरियत से तो है। फ़हद ने देखा उसकी आंखें पानियों में डूब गई थी। फ़हद की ज़ुबान जैसे फालिज ज़दा रह गई। बमुश्किल उसने सर हिलाया और सालार के पीछे चला गया। उसके जहन पर आयात मुस्तफ़ा सवार थी। किस कदर मज़लूम लड़की है। न जाने क्यों सालार इसकी बददुआएँ लेने पर तुला है। जब वो सालार के कमरे में दाखिल हुआ तो खोया हुआ था। सालार उसे देखकर समझ गया कि इसकी ये कैफियत आयात की वजह से है। इससे पहले कि वो कुछ पूछता, फ़हद खुद ही बोल पड़ा। वो अपने बाबा के बारे में जानना चाहती है। तुम कम अज़ कम इन्हें ये तो बता दो कि इनके वालिद किस हाल में हैं। अब ये मत कहना कि ये भी इनकी सज़ा का हिस्सा है। सालार, तुम्हारी फैमिली के कसूरवार उनके वालिदैन हैं, वो तो बेकसूर है, इन्हें इतनी सज़ा मत दो। सालार पर इसकी तकरीर का खातिर ख्वाह असर हुआ। मैंने डॉक्टर मुस्तफ़ा को निकाह नामे की कॉपी भिजवा दी थी, साथ ख़त भी भेजा था कि वह आयात को ढूंढने की कोशिश ना करे। एक हफ़्ता पहले वो इबाद के साथ दुबई जा चुके हैं, उसने बताया। इबाद कौन?
फ़हद की जानिब से सवाल आया, मंगनी हुई थी उसकी? अब उसकी बर्दाश्त ख़त्म होने लगी थी। तो बहुत चालाक बनता है ना यार, मैंने नोट किया है कि तू आंख उठाकर भाभी को देखता नहीं है। तुझे डर है कि तेरा दिल तुझे दगा दे जाएगा। फ़हद का अंदाज़ सालार का ज़ब्त ख़त्म कर चुका था। जस्ट शट अप फ़हद, तुझे बिला वजह इससे हमदर्दी करने की ज़रूरत नहीं। जो जैसा चल रहा है उसे वैसे ही चलने दो। मुझे ज़रा सा भी अंदाज़ा होता कि तुम यहाँ किस मकसद से आ रहे हो तो मैं हरगिज़ भी तुम्हें साथ ना लाता। उसने बेमुरव्वती की इंतहा कर दी। फ़हद को चुप होते ही बनी। बहरहाल उसे जो कहना था वो कह चुका था। दूसरे दिन ही वो दोनों लौट गए। अलबत्ता वापस आने से पहले आयात को सालार का पैगाम पहुंचा चुका था। साथ ही सालार से अपनी नाराज़गी का इजहार भी कर दिया। सालार ने उसे इतनी बातें जो सुनाई थी। यह अलग बात थी कि सालार ने इसकी नाराज़गी की परवाह नहीं की थी। अंकल, उसे गए हुए अब तो छः माह का अरसा गुजर चुका है। वो चाहती तो हमसे टेलीफोन का पर राब्ता कर सकती, पर इसने ऐसा नहीं किया और आप है कि अब तक ख़ुद को संभाल नहीं पाए। इबाद ने मुमकिन हद तक कोशिश की थी कि उसका लहजा तुल्ख ना होने पाए। इबाद बेटे, वो मेरी इकलौती औलाद है। मेरा दिल कहता है कि वो मुश्किल हालात से गुजर रही होगी। वो लोग बहुत ज़ालिम हैं। समरीन आखिरी वक्त तक उनके इंतकाम से खौफजदा रही थी। समरीन के मरने के सालों बाद वो लोग अपने इंतकाम में कामयाब हो ही गए। मुस्तफ़ा अहमद ने एक सर्द आ भरी, अंकल, उन लोगों ने निकाह नामा भिजवाया तो था आपको। आयात के दस्तखत भी थे उस पर। आयात की मर्ज़ी के बगैर निकाह नहीं हुआ होगा। इबाद ने बदगुमानी में घिर कर उन्हें कुछ जतलाना चाहा। तुम नहीं जानते उन लोगों को, वो बहुत ख़तरनाक लोग हैं। मैं उसे ढूंढना भी चाहूँ तो ढूंढ नहीं सकता। समरीन ने कभी भी अपने इलाके के बारे में तफसील से नहीं बताया था। इबाद ने फिर कुछ कहने के लिए मुँह खोला, मगर रुबीना की आवाज़ सुनकर बंद कर दिया। वो उसे खाने के लिए आवाज़ दे रही थी। वो इन्हें जवाब देता हुआ उठकर खड़ा हो गया, जबकि मुस्तफ़ा अहमद कुछ सोचने लगे। रुबीना दबी दबी आवाज़ में बात को समझा रही थी कि उनके भाई आयात के ज़िक्र से डिप्रेस हो जाते हैं। इबाद इन्हें देखता रह गया। बाबा, क्या आपने मुझे ढूंढने की कोशिश नहीं की? आपकी लाडली आपको कितना याद करती है बाबा, न जाने आपकी लाडली को किसकी बददुआ लग गई। वो इस वक्त तंदूर के नज़दीक बैठी तंदूर गर्म होने का इंतज़ार कर रही थी। बाबा की याद के साथ इसकी आंखों में आंसू आ गए। इन छः माह में उसे तंदूर में रोटी लगाना भी आ गया था। नम आँखों के साथ आटे का पेड़ा बनाते हुए उसकी निगाह सामने पड़ी। हवेली के बड़े सयाह गेट से सुर्ख रंग की जीप अंदर दाखिल हो रही थी। जीप मेहमान खाने के पास जाकर रुक गई। वहाँ हवेली के मर्द मेहमान आकर ठहरा करते थे। वो शायद समीर के मेहमान थे। हवेली में समीर की शादी की रौनक लगी हुई थी। बालाज भी अपनी हवे फैमिली के साथ हवेली आ चुका था। आयात ने अपना ध्यान तंदूर की जानिब कर लिया जो अच्छी तरह दहक चुका था। वो इस बात से बेखबर थी कि इसका जगमगाता हसन किसी की नज़र में आ चुका था।
सबूही जो रोटियां लेने आ रही थी, उसने जीप से निकलने वाले मेहमान को देखकर मुंह बनाया। ज़री गुल से वो एक मरतबा पहले भी कह चुकी थी कि मेहमान खाने और हवेली के रहायशी हिस्से के दरमियान में खान से कहकर दीवार उठवा दे। मेहमान खाने में हर किस्म के मेहमान आते थे। बाज़ मेहमानों की नज़रें इन कम उम्र मुलाजमाओं के लिए तकलीफ़ होती थी। सबूही ने सोचा कि समीर खान की शादी के हंगामे सर्द पड़ते ही वो बीबी जान या फिर सालार खान से बराह रास्त बात करेगी। सुर्ख जीप से निकलने वाले मर्द ने जिन नज़रों से आयात को देखा था, सबूही का दिल दुख से भर गया, जबकि आयात न जाने किस दुनिया में पहुंची हुई थी। आजकल वो बहुत खोई खोई सी रहती थी, जैसे इसके अंदर से हर उमंग, हर उम्मीद ख़त्म हो चुकी हो और पत्थर की मूरत हो जैसे। बीबी जान इसकी कितनी भी तजलील करती, वो सपाट चेहरे के साथ सुनती रहती। बीबी जान की तरह सिर्फ ज़ुबान ही नहीं चलती थी, उनके हाथ भी खूब चलते थे। बाज़ औकात सबूही सोचती थी कि बीबी जान का इंतकाम कभी पूरा भी होगा या नहीं। अब तो उनकी मार खाकर भी आयात की आंखों में आंसू नहीं आते थे। सबूही का दिल आयात के लिए कुड़ता था कि वो सालार खान के सामने जाए, उससे झगड़ा करे कि वो जिस जुर्म की सज़ा आयात को दे रहा है वो तो इसने किया ही नहीं, लेकिन वो सिर्फ सोच सकती थी क्योंकि वो एक अदना मुलाजिमा थी। इसके बाप दादा भी शाहनवाज़ खान के मुलाजिम थे। उसकी बड़ी बहन ने सालार खान की मोहब्बत से मजबूर होकर खुदकुशी की कोशिश की थी, पर इसकी जान बच गई। इस वक्त की बात थी जब सालार ने आयात से निकाह किया था। सालार खान को जब रूही की खुदकुशी की वजह का इल्म हुआ, जो उनके मुलाजिम दिलदार खान की बेटी थी, तो उसने बालाज खान से कहकर दूसरे गांव में मौजूद अपने एक बंदे से एक हफ्ते के अंदर रूही का निकाह करवा दिया। दिलावर खान और उसकी बेटी को भी दूसरे गांव भिजवा दिया। एक सुबूही थी जो गढ़ी शाहनवाज़ में मौजूद थी। वो महीने में एक बार अपने वालिदैन से मिलने जाती थी। सबूही की तमाम हमदर्दियाँ आयात के साथ थी। वो चाहती थी कि सालार खान दिल की तमाम सच्चाइयों के साथ आयात को अपना ले। सबूही, ये आयात कहाँ है? नज़र नहीं आ रही। यह आवाज़ रबिया गुल की थी, जो ज़री गुल की भांजी थी। होना कहाँ है, कमरे में बैठी अपनी किस्मत को कोस रही होगी। सुबह बीबी जान के कमरे में चाय पहुंचाने में उसे देर हो गई थी। बीबी जान ने किचन में आकर छुरी चूल्हे पर गर्म करके इसकी कलाई पर चिपका दी थी। मुझे तो डर है कि वो इस माहौल में पागल ही ना हो जाए। सबूही की भर्राई हुई आवाज़ सुनकर उसकी आंखें खुल गई। उसकी माँ की बेहिसी का जिक्र एक मुलाजिमा की ज़ुबान से हो रहा था और उसे यकीन नहीं आ रहा था कि इसकी अजीज़ जान माँ इस कदर सफ़ाकी का मुजाहरा कर सकती है। वो जो कुछ देर पहले ही सफ़र से लौटा था और सुस्ताने के लिए पिछले सहन की खुली फ़िज़ा में चारपाई पर लेट गया। शायद उसे नींद भी आ जाती जो किचन की खिड़की से आने वाली आवाज़ों पर इसकी तवज्जो न गई होती। वो चारपाई पर उठ बैठा। वो यहाँ हवेली में समीर की शादी की तकरीबात को भरपूर तरीके से मनाने के लिए आया था। बालाज की शादी के वक्त इसके पेपर्स हो रहे थे, तो वो इस वक्त भरपूर तरीके से शिरकत नहीं कर पाया था। उसे लग रहा था कि वो अब भी दिल से खुश नहीं हो पाएगा। बीबी जान ऐसा कैसे कर सकती है?
लेकिन फिर इसने पहले ख्याल की नफ़ी कर दी। मुझे खुद चल कर देखना चाहिए कि सबूही की बातों में कितनी सच्चाई है। उठ खड़ा हुआ। उसका रुख उस हिस्से की जानिब था जहाँ मुलाजमीन की रहाइश थी। उसे इस जानिब देखकर कुछ ख़वातीन मुलाजमीन सरगोशियाँ करने लगी। कई उसकी आमद से नावाकिफ़ थी। उसने गुलाबी को रोक कर आयात के कमरे के बारे में इस्तफ़सार किया। गुलाबी ने उसे हाथ के इशारे से बताया तो वो उस जानिब बढ़ गया। कमरे का दरवाज़ा खुला हुआ था और सामने ही आयात बैठी नज़र आ रही थी। रो रो कर उसका चेहरा सुर्ख हो गया। जरीकुल ने उसका हाथ थाम रखा था जहाँ तकरीबन चार पाँच इंच का सुर्ख निशान मौजूद था। जरीकुल इस ज़ख्म पर कुछ लेप कर रही थी, गोया ऐसा हो चुका था। उसकी माँ का दिल नफ़रत में मज़ीद पत्थर हो गया था। वो खामोशी से पलट गया, मगर इसके कदमों की आहट ने आयात को सर उठाने पर मजबूर कर दिया। सालार के पुश्त देखकर उसके अंदर तक धुआँ भर गया। मेरा तमाशा देखने आए थे। इज़्तिराबी अंदाज में अपनी होंठ कुचलते हुए सोचने लगी। ज़मर्द के कमरे में काफ़ी गहमा गहमी थी। मेहमान ख़वातीन खुशगपियों मसरूफ़ थे। सामने ही दुल्हन का सामान मौजूद था। कीमती मलबूसात, ज़ेवरात के डिब्बे, जूते, कॉस्मेटिक्स और मिठाइयों के डिब्बे वगैरह, ये सारा सामान आज दुल्हन के घर पहुंचाना था, जिसे तमाम ख़वातीन लेकर जाने वाली थी। रिवाज के मुताबिक तमाम ख़वातीन आज रात दुल्हन के घर क़याम करने वाली थी। रात को दुल्हन की मेहंदी की रस्म थी और सुबह सब वापस लौट आती। दुल्हन पड़ोस के गांव में रहती थी। वो ज़मर्द की चचाजाद की बेटी थी। कुछ ख़वातीन अपनी लेपा पोती मसरूफ़ थी, जबकि जलाल खान दूसरे मुलाजमीन के साथ सामान गाड़ियों में रखवा रहा था। ज़रमीना इस वक्त बालाच के कमरे में उसकी बीवी ज़ेबा के साथ तैयार हो रही थी। एकदम ख्याल आने पर उसने ज़ेबा को मुखातिब किया जो कि अपनी साड़ी की फॉल दुरुस्त कर रही थी। भाभी, वो लड़की नज़र नहीं आई, क्या जा चुकी है? कौन लड़की? ज़ेबा की तमाम तवज्जो अपनी तैयारी पर ही थी। वही खूबसूरत लड़की जिसके बारे में खाला ने बताया था कि बेसहारा है, आयात, आयात नाम है उसका। ज़रमीना को उसका नाम याद आ गया। ज़ेबा जो कि परफ्यूम स्प्रे कर रही थी, बोतल इसके हाथ से छूट कर दूर जा गिरी। मुझे मालूम नहीं ज़रमीना, मैं ख़ुद कल आई हूँ, मैंने उसे नहीं देखा, उसने संभल कर कहा। इसी वक्त बालाच दरवाज़ा खोलकर कमरे में दाखिल हुआ। वो और अशमल ख़वातीन को दुल्हन के घर छोड़ने के लिए जाने वाले थे। बालाच ज़रमीना को देखकर शफ़क़त से मुस्कुरा दिया। तुम कब आई? लाला, मैं दोपहर में आई हूँ। आप कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तुम्हारी तैयारी पूरी हो चुकी है तो अनुशे वगैरह को देखो और इन्हें बताओ कि हमें जल्दी निकलना है। उधर ज़ोया के घर पर हमारा इंतज़ार शुरू हो चुका है। डेढ़ घंटे का रास्ता है, मुझे और अशमल को वापस भी आना है। बालाच उसे कहता हुआ वॉशरूम में घुस गया, जबकि वो अपना रॉयल ब्लू दुपट्टा संभालती हुई कमरे से बाहर आ गई। हॉल में अशमल से बातें करते हुए सालार ने उसे बगौर देखा। रॉयल ब्लू अंग रखा और दुपट्टे के साथ इसने सुर्ख बनारसी पायजामा पहनना रखा था। खूबसूरत तो वो यूँ भी बहुत थी। आज की तैयारी भी ख़ास थी, लेकिन इसकी इतनी तैयारी ने भी सालार के दिल के समंदर में कोई शोर बरपा नहीं किया। ज़रमीना पर से अपनी नज़रें हटा चुका था, जबकि वो अनुशे को बालाच का पैगाम देकर सालार की जानिब आ गई। तुम कहाँ थे? दिखाई नहीं दिए। उसका लहजा कदरे पुरजोश था।
अशमल के साथ बागात की जानिब चला गया था। उसने ज़रमीना के बरक्स सादा से लहजे में जवाब दिया, मैंने आते ही समीर लाला से तुम्हारे बारे में पूछा था। उन्हें यह तो मालूम था कि तुम शहर से आ चुके हो, पर इस बात से वो लाइल्म थे कि इस वक्त तुम कहाँ हो। बातें करते वो दोनों हॉल से बाहर निकल आए। सालार का रुख पिछले सहन की जानिब था। किचन की खुली हुई खिड़की की सालार की नज़रों के सामने ही थी। चूल्हे के आगे खड़ी आयात चाय बना रही थी। आयात का बुझा बुझा सा रूप देखकर सालार का दिल एकदम ही हर चीज़ से उचाट हो गया। ज़रमीना को उसी जगह छोड़कर ख़ुद मेहमान खाने की जानिब चला गया, जहाँ रात को होने वाली नौजवानों की पार्टी के सिलसिले में सजावट हो रही थी। शहर से मशहूर और दौरे हाजिर की मकबूल फ़िल्मी अदाकाराओं को बुलाया गया था। ख़ानदान की ख़वातीन ज़ोया के घर मेहमानी का लुत्फ़ उठाती, इधर एक घर के मर्द हजरात पार्टी इंजॉय करते, जहाँ पीने पिलाने का भी इंतज़ाम था। ख़ानदान के मर्दों के अलावा बालाच की सियासी पार्टी के अरकान भी मदऊ थे। सालार ने भी फ़हद को मदऊ किया, मगर वो दुबई गया हुआ था। रहा समीर तो वो दोनों भाइयों की निस्बत रंगीन मिजाज था। उसके दोस्त भी इसके हम मिजाज थे और उन्होंने तो कई दिन पहले से ही हवेली के मेहमान खाने में डेरा डाला हुआ था। इसी वजह से किचन का काम भी बढ़ गया था। तमाम ख़वातीन ज़ोया के घर के लिए रवाना हो चुकी थी। बालाच और अशमल इन्हें छोड़ने गए हुए थे। रात तक दोनों की वापसी मुतवक्का थी। तंदूर में ज़रीकुल रोटियां लगा रही थी, जबकि आयात इसके करीब बैठी आटे के पेड़े बना रही थी। इसकी कलाई का ज़ख्म मुंदमिल होने लगा था। पर्दे हटाकर खिड़की खोलते हुए जवाद अनीस की नज़र इस पर पड़ी तो हटने से इनकारी हो गई। आज चार दिन के बाद ये लड़की उसे दोबारा नज़र आई थी। सादगी में ये इतना गज़ब ढाती है जो ज़रा सिंगार करेगी तो क़यामत ही बर्पा कर देगी, उसने कमीनगी से सोचा। कैसे दिल में लगी आग को ठंडा करे। उसकी सुई एक जगह अटक गई थी। हवेली में दाखिल होते इसकी नज़र तंदूर में रोटियां लगाती आयात पर पड़ी थी और तब से अब तक वो उसे देखने और फिर पाने के लिए बेचैन हो गया था। उसे समीर का खौफ भी था। समीर को मालूम होता कि जवाद ने उसकी मुलाजिमा पर बुरी नज़र डाली है तो समीर मरने मारने पर तुल जाता। एक तो ये पठान मर्द भी ना, और बड़बड़ाया। और जब कुछ ना सूझा तो वो रेक में से बोतल निकाल कर बैठ गया। जवाद अनीस और समीर में तालिब इल्मी के ज़माने से दोस्ती थी। जवाद अनीस एक सियासी पार्टी के लीडर का बेटा था, शादीशुदा और एक बेटे का बाप, मगर मिजाज की रंगीनी कहीं भी औध कर आ जाती थी। जब वो समीर की हवेली की जानिब आज़िम सफ़र था तब इसके दिलो दिमाग में कोई ऐसा ख़याल नहीं था। वो दोस्त की शादी में शरीक होने आया था, मगर यहाँ आयात को देखते ही उसके जज्बात में हलचल मच गई। दिल उसे छूने, उसे पाने के लिए मचल रहा था और जवाद अनीस ने सोच लिया था कि किसी भी तरीके से वो इस लड़की को हासिल करके रहेगा। एक तो वो पहले ही परेशान था, मज़ीद सितम ये कि दोपहर में बालाच ने एक मर्तबा फिर उसे घेरा था। वो खुदसर था और अपनी खुदसरी में वो पहले भी बालाच को बावर करवा चुका था कि बालाच इसके ज़ाती मामले में दखल न दे, मगर आज फिर बालाच ने मौका ढूंढ लिया था। इसका मुतालबा था कि या तो वो आयात को इसके हुकूक दे या फिर उसे तलाक दे दे।
मगर सालार इसकी दोनों में से एक भी बात मानने पर रजामंद ना था। तब बालाच ने ज़िद होकर कहा, अगर मैं ज़रमीना को बता दूँ कि जिस लड़की को वो घर की मुलाजिमा समझती है, वो तुम्हारी मनकुहा है तो? लाला, आप अपना ये शौक़ भी पूरा कर लीजिए। मुझे ज़रमीना में कोई इंटरेस्ट नहीं। मैंने सिर्फ बीबी जान की खुशी की वजह से इससे मंगनी की है। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा अगर ज़रमीना या आपा गुल ये रिश्ता ख़त्म कर दे तो। तो फिर तुम्हारी खुशी किसके साथ में है? कहाँ इंटरेस्टेड हो? बालाच ने चुपते हुए लहजे में पूछा। मैं इस मौजू पर मज़ीद बात नहीं करना चाहता, उसने सर्द लहजे में जवाब दिया और कमरे से निकल गया। जबकि बालाच काफ़ी देर तक कुछ सोचता रहा, जबकि वो उलझा उलझा सा डाइनिंग रूम में आ गया। किचन से खटपट की आवाज़ें आ रही थी। उसने कुर्सी संभाल ली और सर पुश्त से टिका लिया। जरी गुल, एक कप चाय का बना दीजिए। उसने आंखें बंद कर ली। कप रखने की आवाज़ पर वो सीधा हो बैठा। तुम? आयात को सामने देखकर उसके चेहरे के जाविये बिगड़ गए, हालांकि वो बंद आंखों से भी उसे ही देख रहा था। जरी गुल कहाँ है? मैंने उनसे चाय मांगी थी। उसने आयात के सभी चेहरे पर से दास्ता नज़र हटाई। जरी गुल मेहमान खाने में खाना लगवा रही है, उसने आहिस्ता आवाज़ में जवाब दिया। सालार खान, काश तुम भी किसी के लिए तड़पो, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह मैं अपने प्यारे बाबा के लिए तड़पती हूँ। तुम्हें किसी से मोहब्बत हो जाए और तुम उसके लिए आठ आठ आंसू रो। वो दिल दिल में सालार को कोस रही थी और सोच रही थी। सबुई से उसे मालूम हो चुका था कि सालार खान की दो साल पहले ज़रमीना से मंगनी हो चुकी है, पर वो ना तो शादी के लिए राज़ी होता है, ना ही इसके अंदाज से लगता है कि उसे ज़रमीना से कोई लगाव है। सालार खान धीरे धीरे चाय की चुस्कियाँ भर रहा था। वो फिर से सोचों में डूब चुका था, जबकि आयात कुछ फासले पर खड़ी उसे ही देख रही थी। डार्क ब्राउन शलवार सूट में मलबूस वो कदरे संजीदा लग रहा था। चेहरे पर फ़िक्र व तरद्दुद के गहरे साए फैले हुए थे। इसकी गहरी सब्ज़ आंखें मेज़ की सतह पर मरकूज़ थी। अचानक ही उसने नज़र उठाकर आयात को देखा तो आयात का दिल बड़े ज़ोर से धड़का, जबकि सालार इस कद्र गहरी सोच में गुम था कि उसे शायद इस बात की खबर ही नहीं हुई कि उसकी गहरी सब्ज़ आंखों ने आयात के कदमों को जंजीर कर दिया है। वो जाना चाहती थी पर इसके कदम उठने से इनकारी थे। न जाने कितने पल बीत गए। वो सोचों में गुम आयात पर नज़रें जमाए बैठा रहा। गुलाबी स्टोर में से पीतल के थाल निकालने गई थी, शायद इसका पैर रपटा था। थाल इसके हाथ से छूटकर एक जलतरंग बजाते हुए ज़मीन पर गिरते चले गए। दोनों ही जैसे ट्रांस से बाहर आए तो आयात बौखला कर वापस किचन में चली गई, जबकि सालार ठंडी चाय पीने लगा, इस बात से बेखबर कि इसकी गहरी सब्ज़ आंखों ने किसी के दिल में हलचल मचा चुकी थी। उसे बददुआ देने वाली खुद आजमाइश में मुब्तला हो गई थी। मेहमान खाने की जानिब से नुकरई कहकहों की आवाज़ें बुलंद हो रही थी, जिससे मालूम हो रहा था कि लाहौर वाली आ चुकी है। ज़री गुल जब मेहमान खाने के काम निपटा कर लौटी तो इनके पास नया किस्सा था। वो इन मेहमानों के हुसन अदा से मुतासिर हो चुकी थी। वो इनके सहर कर देने वाला हुसन, बातचीत के दिल फरेब अंदाज़ के मुतालिक बताकर अब बाकी लड़कियों को मुतासिर करने की कोशिश में मसरूफ़ हो चुकी थी। आया जब किचन से बर्तन धोकर वापस आई तो ज़री गुल सोने के लिए लेट चुकी थी। दूसरी लड़कियां भी सोने की तैयारियां कर रही थी। खिड़की से आती साज़ों और घुंघरुओं की झंकार बता रही थी कि पार्टी शुरू हो चुकी है। आया सोने से पहले खिड़की बंद कर दो, वरना शोर की वजह से नींद नहीं आएगी और सुबह वक्त पर आंख नहीं खुलेगी। गुलाबी ने मुंह पर से चादर हटाकर कहा तो आयात बिस्तर की चादर दुरुस्त करने के बाद खिड़की की जानिब बढ़ी ताकि बंद कर सके। खिड़की का पट बंद करते हुए उसकी नज़र फव्वारे के पास रखी बाल्टी पर पड़ी। उसे समझने में देर नहीं लगी कि सबूही ने जो शाम के वक्त कपड़े धोए थे उनको वो अलगनी पर डालना भूल गई है। आयात ने मुड़कर सबूही की जानिब देखा कि उसे याद दिला सके कि कपड़े बाल्टी में ही पड़े हैं। सबूही गहरी नींद में मस्त थी। कुछ सोचकर इसने खिड़की ऐसे ही खुली छोड़ी और ख़ुद कमरे से बाहर आ गई। उसका रुख इस हिस्से की जानिब था जहां बाल्टी रखी थी। उसे एहसास नहीं था कि वो क्या करने जा रही है। मेहमान खाने को छोड़कर पूरी हवेली सन्नाटे में डूबी हुई थी। जवाद अनीस की नज़रें बार बार खिड़की से बाहर की जानिब उठ रही थी। वो मुंतज़र था कि शायद मुलाजिमा उसे अकेली नज़र आ जाए और उसे यूं रात को तन्हा आता देखकर उसकी आंखों में शैतानी चमक उभरी। तो आखिर वो घड़ी आ ही गई जिसका वह शिद्दत से मुंतज़र था। आयात ने झुककर बाल्टी उठाना चाही पर जवाद अनीस ने फुर्ती से उसकी वही कलाई दबोच ली। छोड़ो छोड़ो मेरा हाथ, वरना वरना मैं शोर मचा दूंगी। उसने बमुश्किल हवास काबू में किए। चीखने की गलती तो बिल्कुल भी मत करना। उसने आयात को धमका कर जेब से रिवॉल्वर निकाला और आयात को दूसरे हाथ से गेट की जानिब घसीटने लगा जहां उसकी गाड़ी पार्क थी। उसका इरादा आयात को यहाँ से निकाल ले जाने का था। अल्लाह के वास्ते मुझे छोड़ दो, मैंने क्या बिगाड़ा है तुम्हारा? वो चिल्ला रही थी। साथ ही भरपूर मज़ाहमत जारी थी। उसे एहसास हो चुका था कि वो बहुत बड़ी गलती कर चुकी थी। किसी सूरत भी उसकी आवाज़ मेहमान खाने मौजूद लोगों तक नहीं जाएगी। हवेली के सारे मुलाजिमीन सो चुके थे। छोड़ने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। मैं तुम्हें शहर लेकर अपने साथ रखूँगा। अगर कुछ अरसे तक मेरा दिल ना भरा तो हो सकता है तुमसे शादी भी कर लूँ। वो अपना मंसूबा बता रहा था, जबकि आयत मुसलसल अपना हाथ छुड़ाने की तगदो कर रही थी। गुलकारा इसके गले का हार बनी हुई थी। सोचा तुम्हारा भी दिल हम खरीदे, सोचा तुम्हारा भी दिल हम खरीदे, क्या नाम है बोलो, काटो रसीदे। यकायक इस पर घबराहट ने हमला किया। महसूस हुआ कि अभी दम घुट जाएगा। गुलकारा के हाथ झटकता हुआ वो मेहमान खाने से बाहर निकल आया। अचानक फायर की आवाज़ गूंजी। जलाल खान ने चारपाई पर करवट बदली। उसे क्वार्टर से बाहर अजीब सी आवाज़ें महसूस हुई तो वो चारपाई से उतरा और मोहतात अंदाज में दरवाज़ा खोलकर क्वार्टर से बाहर निकल आया। सामने नज़र आने वाले मंजर ने इसकी रगों में आग भर दी। हवेली का वो मेहमान जिसकी जलाल खान इज़्ज़त करता था, वही मेहमान हवेली की इज़्ज़त को खींचता हुआ गेट की जानिब ले जा रहा था।
उसके दूसरे हाथ में रिवॉल्वर था, जिससे वो आयात को धमका रहा था। रुको, रुक जाओ, बीबी को छोड़ दो, जलाल खान ने पुकारा। सालार का बॉडीगार्ड और ड्राइवर हवेली में आयात के साथ होने वाले नारवा सलूक के बावजूद वो जलाल खान के लिए काबिल इज़्ज़त थी, क्योंकि वो उसके खान के निकाह में थी। लेकिन अगर इसकी जगह हवेली की कोई मुलाजिमा होती तब भी जलाल खान उसे बचाने की कोशिश ज़रूर करता। जलाल खान की आवाज़ सुनकर जवाद अनीस ठिठका। खबरदार, खबरदार, जो बीच में आने की कोशिश की मैं फायर खोल दूंगा, उसने जलाल खान को धमकाया। जलाल खान नस्लन पठान था, हथियारों की छाँव में इसकी परवरिश हुई थी। वो बिला खौफ व ख़तर आयात की जानिब बढ़ा। जवाद अनीस की धमकी को उसने अनसुना कर दिया। जवाद अनीस अब अपनी पिजारों से दो कदम के फासले पर ही था। ऐसे में जलाल खान की दखल अंदाजी उसे इंतहाई नागवार गुजरी। उसने आओ देखा न ताओ और जलाल खान पर गोली चला दी। जलाल खान लड़खड़ा कर रह गया। गोली इसके दाएं बाजू को छूती हुई निकल गई। गोली चलने की आवाज़ मेहमान खाने के अंदर भी सुनी गई। तभी अंदर खामोशी छा गई। जवाद की तवज्जो हटते ही आयात ने आखिरी कोशिश के तौर पर जवाद के बाजू में दांत गाड़ दिए। जवाद बिलबिला कर रह गया। ओह कुतिया, तुम नरमी के लायक ही नहीं हो। वो कराह कर रह गया। गिरफ्त हल्की होते ही आयात हाथ छुड़ाकर अंधाधुंध भागती। जवाद ने आयात का निशाना लिया मगर वो ख़ता हो गया। भागती हुई अंदर से आते सालार से टकराई, जिसने उसे गिरने से बचाने के लिए बाजू में संभाल लिया। सूरत हाल समझ में आते ही उसने आयात को बाजू से पकड़कर एक तरफ किया और ख़ुद जारहाना अंदाज में जवाद की जानिब बढ़ा। फिर उसने जवाद पर मुक्कों और घूंसों की बारिश कर दी। आयात का दुपट्टा से बेनियाज और सहमा सहमा वजूद देखकर उसकी आंखों में लहू उतर आया था। अपनी कैफियत को खुद नहीं समझ पा रहा था। उसका जी चाह रहा था कि जवाद खान को जान से भी मार डाले। जवाद इसके मुक्कों और लातों से बचने की कोशिश में हलकान हो रहा था। वो जवाद को मार ही डालता। जो बालाच और अशमल दौड़ते हुए इस हिस्से में न आते, उनको भी सारा किस्सा समझने में चंद लम्हे लगे थे। बालाच और समीर उसे बाजू में पकड़ने की कोशिश करने लगे। लाला छोड़ दे मुझे, मैं उसे ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। उसने मज़ीद एक लात जवाद के पहलू में रसीद की, जिसका दम खम अब ख़त्म हो चुका था। एक जानिब आयात संगी चबूतरे पर दोनों हाथों में अपना मुंह छुपाए बैठी थी। मेहमान खाने से चंद और लोग भी बाहर निकल आए। वो ख़ानदान के अफराद ही थे। जलाल खान एक जानिब खड़ा सारा तमाशा देख रहा था। इसके चेहरे पर तकलीफ़ के आसार थे, जो जबकि कमीज़ की आस्तीन लहू से सुर्ख हो चुकी थी। फायर वो शोर की आवाज़ से ज़री गुल भी जाग चुकी थी और इस वक्त कुछ फासले पर खड़ी थी। उसकी नज़र ज़मीन पर पड़े आयात के धानी दुपट्टे पर पड़ी तो उसने आगे बढ़कर दुपट्टा उठाया और आयात पर डाला। सालार अब भी जवाद की ठुकाई कर रहा था। बालाच ने अब के जवाद को बाजू से पकड़कर खड़ा किया और सालार को तंबी अंदाज में घूरा और सालार कुछ कहे बिना जलाल खान की सिमत बढ़ा। जलाल खान के पीछे ही वो चबूतरा था जहाँ आयात बैठी अपनी ज़ात पर मातम कर रही थी। सालार के अंदर इज़्तिराब के जंगल उगाए। पहली मर्तबा उसे शिद्दत से एहसास हुआ कि नाहक इस मासूम लड़की की ज़िंदगी बर्बाद कर रहा है। जलाल खान के पास जाकर रुक चुका था। गर्दन मोड़ कर जरी गुल को देखा। जरी गुल, आयात को मेरे कमरे में छोड़ आइए, मजबूत लहजे में कहता हुआ वो सबको हैरान कर गया। बालाच के चेहरे पर इत्मीनान छलका, जबकि समीर इस सूरत हाल में भी धीमा सा मुस्कुरा दिया। बालाच अब गुल खान से कह रहा था कि वो जलाल को जल्द अज़ जल्द गांव में मौजूद हॉस्पिटल ले जाए ताकि उसका इलाज हो सके। जरीगुल जब रोती हुई आयात को सालार के कमरे में लेकर आई तो वो दरवाजे पर ही ठिठक कर रुक गई और सवालिया अंदाज में जरीगुल को देखा। खान ने कहा है कि आयात को मेरे कमरे में ले जाओ, जरीगुल ने नरमी से बताया तो वो इस्तिज़ाइया अंदाज मुस्कुराई और फिर सालार के कमरे के अंदर कदम रख दिया। सालार हरगिज़ भी जवाद को बख्शने के हक़ में नहीं था, मगर बालाच ने उसे बमुश्किल समझाया था कि जवाद को जाने देना ही बेहतर है, क्योंकि वो एक सियासतदान का बेटा है जिसका बाप बारसूख शख्स है। उसकी गुमशुदगी पर उसका बाप कानूनी चाराजोई करेगा। अगर वो उनके इलाके से बाजियाब हुआ तो आयात का नाम भी दरमियान में आएगा, जो कि किसी सूरत मुनासिब नहीं था। सालार की समझ में बालाच की बात आ गई और उसने जवाद को जाने दिया। जरी गुल जब सोने के लिए कमरे में वापस आई तो लड़कियां जाग चुकी थी और बेचैनी से जरी गुल की मुंतज़र थी। जरी गुल ने मुख्तसरन उन्हें सारा वाक़या सुना दिया। मेहमान खाने से दोबारा म्यूज़िक का शोर सुनाई दे रहा था। संगे बेंच पर सालार बैठा था। उसके चेहरे पर गहरी संजीदगी तारी थी। उसके नज़दीक खड़ा बालाच उसे मेहमान खाने में चलने के लिए ज़ोर दे रहा था। लाला, मेरा दिल नहीं चाह रहा, उसने उज़र तराशा। उसका लहजा भर्राया हुआ था। बालाच इसकी कैफियत को बखूबी समझ रहा था। तुम्हारी अदम मौजूदगी हमारे मेहमानों को शकूक व शुबहात में मुब्तला करेगी, समझने की कोशिश करो। समीर ने बहाना कर दिया है। चंद अफराद के सिवा तमाम मेहमान हकीकत हाल से बेखबर है। क्या ये बेहतर नहीं है? इसके समझाने का इस पर खातिर ख्वाह असर हुआ और वो उठ खड़ा हुआ। उसके अंदर जंग सी छिड़ी हुई थी। आयात के साथ किसी किस्म की हमदर्दी की सूरत में उसे बीबी जान की नाराज़गी मोल लेना पड़ती और वो हरगिज़ भी माँ को खफा नहीं करना चाहता था। ना ही वो इस हादसे के बाद आयात के साथ कोई नाइंसाफ़ी होने देना चाहता था और उसके साथ नाइंसाफ़ी हो भी क्यों? वह हवेली की छोटी बहू है, सालार शाहनवाज़ की मनकुहा। इसके अंदर से कोई बोला था। हल्का हल्का उजाला फैल रहा था। कई मेहमान रुखसत हो चुके थे। रुखसत होने वालों में रक्साएँ भी शामिल थी, जबकि बाकी मेहमान जिनमें बेशतर मर्द हजरात ख़ानदान के थे वो सोने चले गए थे। सालार भी अपने कमरे में आ गया। दरवाज़ा मुक़फ़िल करके वो मुड़ा और बेड की जानिब बढ़ते ठिठका। सोफे पर आयात सिमट कर सोई हुई थी। उसने अपना धानी दुपट्टा पूरे वजूद पर फैला हुआ था। सालार ने चंद लम्हे सोचा और फिर अलमारी से चादर निकाल कर इस पर डाली और बेड पर लेट गया। इसका जहन कुछ फासले पर सोफे पर सोई आयात की जानिब भटक रहा था। बहरहाल उसे नींद आ ही गई और फिर दो घंटे के बाद इसकी आंख खुली।
आयात जाग चुकी थी और वॉशरूम से फ्रेश होकर निकल रही थी। आयात, रूम से बाहर मत जाना, नाश्ता भी रूम में मंगवा लो। वो तकिए से सर ऊँचा किए आयात को देख रहा था। आयात की आँखों में हैरानी की तहरीर देखकर वो मज़ीद बोला, जब तक हवेली में मेहमान ठहरे हुए तुम रूम से बाहर नहीं जाओगी, ठीक है? उसका लहजा नर्म था। आयात ने असबात में सर हिला दिया। उसने फिर से तकिए पर सर रख दिया और सोने की कोशिश करने लगा। दोबारा जब वो जागा तो वो सोफे पर बैठी गुमसुम नज़रें फ़र्श पर बिछे कालीन पर जमी थी। चेहरे पर हुज़न व मलाल छाया हुआ था। नाश्ता कर लिया तुमने? वो बेड पर बैठते हुए इससे मुखातिब हुआ। आयात चौंक कर उसकी जानिब मुतवज्जह हुई। उसकी भूरी आँखों में फ़िक्र और तरद्दुद के साए लर्ज़ा थे। उसे ज़मर्द का डर था। ज़मर्द को मालूम होगा कि वो सालार के बेडरूम तक रसाई हासिल कर चुकी है तो जाने वो इसका क्या अंजाम करेगी। दिल नहीं चाह रहा। उसका जवाब सुनकर सालार ने उसे गहरी नज़रों से देखा। तुम कल रात सेहन में क्यों निकली थी? उसने वो सवाल पूछ लिया जो उसे रात से खटक रहा था। सोबी धुले हुए कपड़े तार पर डालना भूल गई थी। रात को सोने से पहले मैं खिड़की बंद करने लगी तो मेरी नज़र कपड़ों से भरी बाल्टी पर गई तो मैंने सोचा कि कपड़े तार पर डाल दूँ। आखिर में इसकी आवाज़ भर्रा गई, जिसे महसूस करके सालार के दिल पर बोझ आ गिरा। बहरहाल, तुम अब घर का कोई काम नहीं करोगी, बल्कि इस कमरे से बाहर जाने की ही ज़रूरत नहीं। अलबत्ता वक्त गुजारने के लिए कमरे के अंदर कोई मसरूफियत ढूंढना चाहो तो मुझे कोई एतराज़ नहीं। वो हाथों से अपने घने बालों को संवारता हुआ उठ खड़ा हुआ। मुझ पर इस कदर इनायत किस लिए? वो पूछना चाहती थी, मगर ज़ुबान से कुछ नहीं निकला, सोच कर रह गई। ज़रमीना को मेरी इस कमरे में मौजूदगी का इल्म हुआ तो? आयात की बात सुनकर वो बुरी तरह चौंका तो यह ज़रमीना के बारे में बाखबर है। वो मेरा दर्द सर है और यूँ भी हमारे यहाँ निकाह के बाद ही लड़की की रसाई शोहर के कमरे तक होती है और मेरा ज़रमीना से निकाह नहीं हुआ। अपनी बात पूरी करके वॉशरूम में जा चुका था, जबकि वो कितनी ही देर कुड़ती रही कि उसे ज़रूरत क्या थी ज़रमीना के बारे में बात करने की। वॉशरूम से निकलकर उसने इंटरकॉम पर अपनी और आयात के लिए नाश्ता मंगवाया और ख़ुद आईने के सामने खड़ा होकर बाल संवारने लगा। कुछ देर बाद सबूही दोनों के लिए नाश्ता ले आई। वह आयात को देखकर मुस्कुराती रह गई। बीबी जान वापस आ गई? सालार ने सबूही से पूछा। जी खान, कुछ ही देर पहले सब लौटे हैं। वहाँ से बासिल खान और शमरेज़ खान छोड़ने आए थे। सबूही बताकर चली गई तो वो सोफे पर आयात के बराबर में बैठते हुए बोला, नाश्ता शुरू करो। आयात ने नाश्ता शुरू करने में ही आफियत जानी, अलबत्ता उसने खिसक कर अपने और सालार के दरमियान फासला बढ़ा लिया। इसकी इस हरकत को सालार ने शिद्दत से महसूस किया। वो अब सालार के लिए चाय बना रही थी। सालार की नज़रें इसके दूधिया मुलायम हाथों पर से हटने के लिए तैयार नहीं थी। उसने चाय का मग सालार के आगे रखा तो बेख्तियार ही उसने आयात का नरम मुलायम हाथ अपनी मज़बूत हाथ गिरफ्त में पकड़ लिया। वो बुरी तरह कसमसाई। तुम्हारे हाथ बहुत खूबसूरत है। उसकी तवज्जो आयात पर मरकूज़ हुई। हाथ छोड़े मेरा, यह आपके इंतकाम का कोई हिस्सा है सालार खान। आप मुझे अपने साथ इसलिए लाए थे कि आप और आपके वालिदा मेरे बाबा से इंतकाम ले सके, लेकिन मुझे अपनी नफ़रत का निशाना बनाकर आपके ये इल्तफ़ात मेरी समझ से बाहर है। मुझे आदत हो गई है आपकी बेरुखी की।
आपकी वालिदा की इंतकामी कार्रवाइयों की। मुझे उस दिन का इंतज़ार है जब आपका इंतकाम पूरा होगा। उस दिन तक अगर मैं ज़िंदा रही तो मुझे मेरे बाबा के पास भिजवा दीजिएगा। मुझे मालूम नहीं था कि मेरी मम्मा जिन लोगों में पली बड़ी है वो लोग किस कदर ज़ालिम हैं। वो मुसलसल अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश कर रही थी और तब आयात के ज़ालिम कहने पर उसने आयात का हाथ छोड़ दिया। ठीक ही तो कह रही है, ज़ालिम तो है हम। नाश्ता अधूरा छोड़कर उठ खड़ा हुआ। आयात के मज़ीद कुछ कहने से बेशतर ही वो अपना सेल फ़ोन उठाकर कमरे से बाहर निकल गया। इसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो आयात की बातों का इतना असर क्यों ले रहा है। ख़ुद उसके साथ भी तो ज़्यादती हुई थी। उम्र भर वो भी तो अपने बाप की मोहब्बत को तरसा था और अब तो उसे अपने बाप का लम्स भी भूल गया था। अगर बाबा यहाँ समीर की शादी में शरीक होते तो सब कितना खुश होते, लेकिन बाबा ने तो अपनी बहन के दिए हुए ज़ख़म को जान का नासूर ही बना लिया, जो ठीक होने में ही नहीं आ रहा था। वो सोचते हुए गाड़ी ड्राइव करते हुए हवेली से दूर निकल आया। आयात नाश्ता करते हुए दिल ही दिल में अफसुर्दा हुई। उसकी बातों से सालार को ठेस पहुंची थी और वो सोच रही थी कि शायद वो वक्त मुनासिब नहीं था, लेकिन वो भी करती क्या। अचानक ही सालार ने उसका हाथ पकड़ लिया और उसे गुस्सा आ गया। वो अंदर ही अंदर सोच रही थी। नाश्ते के बाद इसने कमरा समेटा और फिर वार्डरोब सेट करने लगी। कमरे में हर जानिब सालार खान की महक बसी हुई थी। जरमीना ने ज़ोया के घर बहुत इंजॉय किया। ज़ोया के भाई शमरेज़ का अंदाज़ बता रहा था कि जरमीना के हुस्न से मुतासिर हो चुका है, पर जब उसे मालूम हुआ कि सालार खान की मंगेतर है तो वो बहुत दिल बर्दाश्ता हुआ। जरमीना को ज़ोया के कज़िन ने शमरेज़ का हाल बताया। वापसी के बाद जरमीना के दिल में सालार को एक नज़र देखने की ख्वाहिश मचल गई। इसी लालच में वो ज़मर्द के कमरे में उनके पास बैठी रही कि वो अपनी माँ से मिलने तो ज़रूर आएगा, मगर जब काफ़ी इंतज़ार के बाद वो ना आया और खाला आराम करने के लिए लेटने लगी तो वो कुछ सोच कर सालार के कमरे के जानिब आ गई, जहाँ आयात अपने होशरुबा हुसन समेत मौजूद थी। तुम तुम यहाँ क्या कर रही हो? जरमीना ने चुभते हुए लहजे में पूछा। इस सवाल का जवाब आप सालार खान से ही ले लीजिए, इसने बेहद सुकून के साथ जवाब दिया। जरमीना के तो सर पर लगी और तलवों पर जाकर बुझी। कुछ देर तक वो शरर बार नज़रों से आयात को घूरती रही और फिर तन फन करती ज़मर्द के कमरे में जा पहुंची। खाला, इस लड़की आयात का सालार से क्या रिश्ता है? वो ज़मर्द के सामने तन गई। ज़मर्द इस अफ्ताद पर बौखला गई। ये क्या कह रही हो तुम? वो लड़की सालार के कमरे में मालकिन बनी बैठी है। जरमीना ने चबा चबा कर लफ्ज़ अदा किए। बालाच जो जरमीना के पीछे ही कमरे में दाखिल हुआ था, बेहद मतानत के साथ गोया हुआ। जरमीना, तुम्हारे लिए एक इतला है। सालार ने आयात के साथ निकाह कर लिया था और इस निकाह को तकरीबन दो साल हो चुके हैं। बालाच ने जरमीना के आसाब पर बम गिराया। ज़मर्द खशमगी नज़रों से बालाच को घूर रही थी, जिसने मौके की नज़ाकत की बिल्कुल परवाह नहीं की। शादी वाला घर मेहमानों से भरा हुआ था। ऐसे में वो किस किस को जवाब देगी, किस तरह ख़ानदान वालों को मुतमईन करेगी।
खाला, क्या लाला की बात सच है? जरमीना ने संजीदगी से जमर्द की जानिब रुख किया। जरमीना, तुम न जाने क्या समझ रही हो। सालार ने उससे बदला लेने के लिए निकाह किया है, वो इस हवेली की मुलाजिमा है और बस, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। ना तो सालार की नज़र में उसकी कोई इज़्ज़त है, ना ही मेरी नज़र में इसकी कोई हैसियत। बड़ी मुश्किल से जमर्द ने ख़ुद पर काबू पाया था। एक रात के लिए वो हवेली से बाहर क्या रही, वो छटांक भर की लड़की सालार के बेडरूम तक पहुंच गई। उनका दिल चाह रहा था कि उसे रुई की तरह धुनक कर रख दे। आपको सच्चाई हमें बताना चाहिए थी। जरमीना पैर पटकती कमरे से बाहर निकल गई। जमर्द भी इसके पीछे ही कमरे से निकली। बालाच ने इन्हें आवाज़ देकर रोकना चाहा, पर उन्होंने अनसुनी कर दी। उनका रुख सालार के कमरे की जानिब था। कमरे के अंदर कदम रखते ही उनके तन बदन में आग लग गई। वो खिड़की से बाहर झांक रही थी। दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ पर वो पलटी। जमर्द कमरे का दरवाज़ा अंदर से मुकफिल कर रही थी। जमर्द के चेहरे के तासुरात देखकर इसके चेहरे पर खौफ छाया। तुम्हारी जुर्रत कैसी मेरे बेटे के कमरे में कदम रखने की? उसके नज़दीक आकर जमर्द ने इसके दाएं गाल पर पूरी कुव्वत से थप्पड़ रसीद किया। आयात का मुंह घूम गया। इसके लबों से बेइख्तियार सिसकी बरामद हुई। मैं सालार खान की मर्ज़ी से यहाँ मौजूद हूँ, उसने सफाई देना चाहिए। झूठ बोलती है, मेरे बेटे पर इल्ज़ाम लगाती है। मेरा बेटा अगर तुझे बसाना चाहता तो पहली रात ही तुझे अपने कमरे में ले आता। वो तो तुझ पर थूकना भी पसंद नहीं करता। जमर्द पर जुनून सवार था। उसे दोनों हाथों से पीट रही थी। बाहर से बालाज दरवाज़ा पीट रहा था। तूने मौके से फ़ायदा उठाया। मैं घर में मौजूद नहीं थी तो तू मेरे बेटे को रुझाने के लिए कमरे में आ गई। मैं तेरी असलियत से अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ, पर मैं तुझे तेरे मकसद में कामयाब नहीं होने दूँगी। सालार मेरा बेटा है, वो मेरी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ नहीं जाएगा और तुझे तो मैं अब ज़िंदा नहीं छोड़ूंगी। आयात ज़मीन पर गिरी जमर्द की मार खा रही थी। दरवाज़ा अब भी पीटा जा रहा था। बालाच और समीर की आवाज़ें भी आ रही थी। वो माँ को दरवाज़ा खोलने का कह रहे थे, मगर जमर्द कुछ नहीं सुन रही थी। उन पर खून सवार था। इन्हें एक ख्याल आया तो वो कमरे से मुत्तसिल बालकनी में गई और जब लौटी तो उनके हाथ में लोहे का सरिया था जो वहाँ किसी काम से रखा गया था। जमर्द इसकी मौजूदगी से बाखबर थी। आयात जो नीम मुर्दा हालत में फ़र्श पर पड़ी थी, जमर्द के हाथ में लोहा देखकर उसकी रंगत फ़क हो गई। अल्लाह के वास्ते मुझ पर रहम कर दे, उसने फरियाद की। एक बार अपने बेटे से तो पूछ ले, वो बेबसी से बोली। जमर्द ने आओ देखा न ताओ, सरिये से पहला वार इसकी टांग पर किया। आयात की ज़ुबान से दिल दोस्त चीख बरामद हुई। तभी दरवाजे के लॉक में किसी ने चाबी घुमाई और दरवाज़ा खुलता चला गया। जमर्द ने फिर से हाथ बुलंद किया। अब कि वो सर पर वार करने वाली थी, मगर वो अपने इरादे में कामयाब ना हो सकी। कमरे में तीन नफोस दाखिल हो चुके थे। जमर्द के तीन जवान बेटे जो अपनी माँ की सफ़ाकी और बर्बरियत का तमाशा देख चुके थे। समीर और बालाज ने दोनों जानिब से उनके बाजू को जकड़ लिया।
और फिर इसी तरह इन्हें ज़बरदस्ती कमरे से बाहर ले गए। वो चीख रही थी, वो आयात को जान से मार देना चाहती थी। ज़मर्द का तीसरा बेटा, उनका लाडला सालार कमरे के वस्त में खड़ा था। उसके दोनों लब बाहम पेवस्त थे। नज़रें आयात पर जमी हुई थी, जो फर्श पर पड़ी कराह रही थी। उसका चेहरा ज़मर्द की मार की वजह से सूज चुका था, टांग ज़ख्मी थी और उसके कपड़े खून में लथपथ हो चुके थे। सालार के चेहरे पर दुख के तासुरात उभरे। चंद लम्हों तक उसे देखता रहा। उसका जहन सुन हो रहा था। उसकी समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि उसे अगला कदम क्या उठाना चाहिए। कुछ देर बाद वो आयात की जानिब बढ़ा और उसके पास दो जानू होकर बैठ गया। उठो। उसने सहारा देकर आयात को खड़ा करना चाहा तो आयात के लबों से चीख बुलंद हुई। उसने दोनों हाथों से अपनी टांग को पकड़ लिया जिस पर ज़मर्द ने घाव लगाया था। उसके आंसू लड़ियों की सूरत में बह रहे थे। सालार ने सर हिलाया और फिर झुककर उसका ज़ख़म ज़ख़म वजूद अपने बाजू में भर लिया। वो जब कमरे से बाहर आया तो कई निगाहें इसके दरवाजे पर टिकी हुई थी। कुछ में आयात के लिए हमदर्दी थी तो चंद निगाहों में नफ़रत थी और ये निगाहें ज़रमीना और आपा गुल की थी। वो आयात को उठाए अहाते तक आया। जलाल खान को गालिबन खबर हो चुकी थी, तभी वो पिजारो का इंजन स्टार्ट किया इसका मुंतज़र था, लेकिन सालार उसे साथ नहीं ले गया। इलाके के छोटे से हॉस्पिटल तक पहुंचते पहुंचते उसका सेल फ़ोन कई मरतबा बजा था, मगर इसने किसी की कॉल रिसीव नहीं की। वो तन्हा था और बेहद तन्हाई महसूस कर रहा था। अपना आप उसे खाली महसूस हो रहा था। दो रोज़ बाद उसकी पिजारो हवेली के गेट से अंदर दाखिल हुई। आज समीर का निकाह था। खिलाफ तवक्का चारों जानिब सन्नाटा छाया हुआ था। आपा गुल ने सालार के जाने के बाद बहुत हंगामा किया और बाद अज़ा वो ज़रमीना को लेकर चली गई, मंगनी ख़त्म करने का ऐलान करके। कई बुज़ुर्ग ख़वातीन जो रिश्ते में ज़मर्द की चाची या फूफी लगती थी, उन्होंने भी सालार के जाने के बाद और यह हकीकत खुलने के बाद कि आयात समरीन की बेटी है, ज़मर्द को मलामत की थी कि ज़मर्द ने समरीन की बेटी पर जुल्म की इंतहा कर दी थी। ये सोचे बगैर कि वो ना सिर्फ उनके शौहर की इकलौती भांजी थी बल्कि वो ज़मर्द की बहू भी थी। बालाच ने भी ज़मर्द को जवाद वाला सारा किस्सा सुनाया था कि इसी वजह से सालार ने आयात को अपने कमरे में भेजा था कि उसकी इज़्ज़त महफूज रह सके। ज़मर्द दिल ही दिल में किसी कदर शर्मिंदा थी मगर ज़ाहिर नहीं किया। सालार किसी से भी मिले बगैर अपने कमरे में जाकर बंद हो गया। बालाज उसके पीछे उसके कमरे में आया तो सालार का चेहरा देखकर इस पर आगाही के कई दरवाह हुए। सालार के चेहरे पर फ़िक्र व तरद्दुद की लकीरें और गहरी सब्ज़ आँखों में हज़न व मलाल का गहरा तासुर चीख चीख कर बता रहा था कि सालार शाहनवाज़ खान को आयात से मोहब्बत हो गई है। कहाँ थे तुम दो दिन से और आयात कहाँ है सालार? हम सब परेशान हैं। वो छोटे भाई से जवाब तलब कर रहा था। गढ़ई शाहनवाज़ के तूल व अर्ज़ में खुशी की लहर दौड़ गई। सत्ताईस साल बाद सरदार शाहनवाज़ खान खटक वतन लौट आए थे। हवेली में ईद का सा समा था। आज समीर की बारात भी रवाना होना थी। दूल्हा बना समीर बाप से बगलगीर हुआ तो दोनों की आंखें नम हो गई। आज एक बात नहीं हुई थी। उन्होंने सालार के बारे में पूछने का तरद्दुद नहीं किया था। वो खुद ही आकर उनके सीने से लग गया और।
वो बहुत शर्मसार था, शर्मिंदा तो वो भी थे। इसके सामने ख़ुद को मुजरिम पा रहे थे। बहुत हक तलफ़ी की थी उन्होंने उसकी। अपने तीसरे जवान बेटे का लम्स उनके लिए अनजान मगर सरशारी का बाज़ था। ज़मर्द की खुशी की इंतहा नहीं थी, लेकिन इस खुशी का दौरानिया मुख्तसर था। सालार को देखते इन्हें नई फ़िक्र दामनगीर हो गई। शाह नवाज़ खान को आयात के बारे में इल्म हुआ तो मामला संभालना मुश्किल हो जाएगा, पर ज़मर्द ने ख़ुद को तसल्ली दी कि देखा जाएगा और फिर समीर की दुल्हन रानिया रुखसत होकर हवेली आ गई। वलीमे के दूसरे दिन समीर और रानिया हनीमून मनाने थाईलैंड चले गए। थाईलैंड जाने का आइडिया रानिया का था। एक हफ़्ता मज़ीद गुजारा तो सरदार शाहनवाज़ खान अपने हमरा ज़मर्द और सालार को लेकर उम्रा करने चले आए। हरम शरीफ में सालार की आहवज़ारी और रात रात भर जाग कर उसका इबादत करना शाहनवाज़ खान को हैरत में मुब्तला कर रहा था। उसकी आंखें मुस्तकिल नम रहने लगी थी। शाहनवाज़ खान ने सोचा कि पाकिस्तान जाकर उसकी शादी कर देंगे और जब यही बात उन्होंने सालार से की तो वो हंस कर टाल गया। ज़मर्द ने भी खामोशी इख्तियार कर रखी थी। इन्हें शक गुजरा कि कुछ है जो उनसे छुपाया जा रहा है। सालार भी बिज़नेस में मसरूफ़ हो गया। फ़हद से मुलाकात हुई तो वो अपने यार को देखकर ठिठक गया। लाले, ये क्या हालत बनाई हुई है? क्या मोहब्बत हो गई है तुझे? उसने सालार की सुरकोती आंखें देखकर पूछा। जवाब में खामोश ही रहा। उसकी तवज्जो सामने रखी फ़ाइल पर थी। आयात भाभी कहाँ है? उसने फिर से सवाल जड़ा तो सालार ने नज़रें उठाकर उसे देखा। उसकी आंखों में तहरीर आयात का नाम पढ़ने में फ़हद को कोई दुश्वारी नहीं हुई। उसकी आंखों में लिखा आयात का नाम ज़मर्द से भी मख्फी नहीं था, मगर वो अपने बेटे के लिए कुछ नहीं कर सकती थी। तो फाइनली तुझे आयात भाभी से मोहब्बत हो ही गई। उसने मज़ीद कहा, वो अपने बाबा के साथ है। और फिर उसने फ़ाइल बंद करके एक गहरा सांस लिया और कुर्सी के पुश्त से गर्दन टिकाई और फिर गहरी संजीदगी और शर्मिंदगी से सब कह सुनाया। बावजूद चाहने के वो जवाद वाला किस्सा और ज़मर्द के तशद्दुद की दास्तान हज़फ़ नहीं कर पाया। फ़हद दुख के साथ सब सुनता रहा। फिर सालार की आंखों की नमी ने फ़हद को सचमुच उदास कर दिया। जब मैं उसे हॉस्पिटल लेकर पहुंचा तो एक्सरे के बाद मालूम हुआ कि उसके पाँव की हड्डी बुरी तरह फ्रैक्चर हो गई है। उसे इलाज के लिए शहर ले जाना पड़ेगा। सो मैं उसे लेकर रावलपिंडी चला गया। फ़हद वो सारा रास्ता एक ही बात दोहराती रही कि मैं उसे उसके बाबा के पास पहुंचा दूँ, लेकिन मैं उसे कोई जवाब नहीं दे पाया। मैं कुछ कह ही नहीं सकता था। मेरा दिल सुबह व शाम से देखना चाहता था। कुदरत का ये कैसा इंसाफ था कि मेरा दिल मेरे मद्द मुकाबिल डट गया। जब वो दस्तरस में थी तो दिल की कोई तलब नहीं थी। अब जबकि वो दूर जाना चाहती थी तो मेरे दिल को इसकी कुर्बत की ज़िद हो गई थी। रावलपिंडी के हॉस्पिटल में जब उसका ऑपरेशन हो रहा था तो मुझे मालूम हुआ कि आयात के बाबा दुबई से वापस आ चुके हैं और इसी हॉस्पिटल में काम कर रहे हैं। जल्द या बदेर इन्हें ये इल्म हो जाता कि उनकी बेटी इसी हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज है और इनकी लाडली बेटी इस हाल तक मेरी वजह से पहुंची है। ये ख़याल आते ही मैंने हॉस्पिटल में इसके इलाज के लिए एडवांस रकम जमा करवाई और ख़ामोशी से वापस चला आया।
वो खामोश हो गया। दोबारा राब्ता नहीं किया तूने? फ़हद ने पूछा। एक मरतबा कॉल की थी। नर्स ने कॉल अटेंड की और कहा कि आयात मुझसे बात नहीं करना चाहती, सो मैंने दोबारा कोशिश नहीं की, उसने हारे हुए अंदाज में बताया। ये गलत किया तुमने, तुम्हें राब्ता तो रखना चाहिए था, जबकि उनकी हालत के ज़िम्मेदार भी तो तुम ही हो, क्योंकि तुम ही इन्हें जबरन हवेली लेकर गए थे। और अगर अंकल शाहनवाज़ को ये सब मालूम हो जाए तो क्या होगा, सोचा है तुमने? उसने सालार को तस्वीर का दूसरा रुख बताया। अस्पताल से मालूम करता रहा हूँ मैं आयत के बारे में। वो तकरीबन दस दिन एडमिट रही, फिर उसे डिस्चार्ज कर दिया गया। आयात का मज़ीद एक ऑपरेशन होगा, तब तक उसे स्टिक का सहारा लेकर चलना होगा। बाबा का खौफ मुझे भी है, अगर इन्हें तमाम सूरत हाल पता चली तो मेरे साथ तो जो हो सो हो, बाबा का रवैया बीबी जान के साथ क्या होगा। जोश जज्बात में इस वक्त ये सोचा ही नहीं था कि बाबा वापस भी आ सकते हैं। और शदीद ज़हनी इज़्तिराब का शिकार मालूम हो रहा था। कुछ देर के लिए दोनों के दरमियान खामोशी हाल रही। तुम्हारे मामले का क्या हुआ? सालार ने पूछा। शादी की डेट फिक्स हो गई है और बराए मेहरबानी मेरी शादी के दिनों में तुम मुझे दस्तयाब हो जाना। फ़हद ने खुशगवार लहजे में कहा तो सालार ने सर हिलाया। आज फिर वो गेट से ही लौट आया। पिछले अरसे में वो यहाँ से तीसरी मर्तबा मायूस लौट रहा था। दरवाजे से ही वापस लौट रहा था। दिल में सोच कर आता था कि हाथ जोड़कर आयात से माफ़ी मांग लेगा, लेकिन दरवाजे से लौट आता। दिल में खौफ कुंडली मारे बैठा था कि उसे धुतकार देंगी और फिर इसके बाद इसकी ज़िंदगी में क्या बाकी रह जाएगा। गाड़ी में वापस बैठते हुए सालार तन को जला देने वाली सोचों में घिरा हुआ था। सालार, आज फिर से तुम वापस लौट गए। उसने खिड़की से सालार को देखा और दुख से सोचा। आयात, क्या कर रही हो? उसने मुड़कर देखा, दरवाजे में बाबा खड़े थे। कुछ नहीं बाबा, मैं ऐसे ही शाम को ढलते हुए देख रही थी। उसने स्टिक के सहारे कदम आगे बढ़ाए और कमरे के दरमियान में रखे बेड पर आकर बैठ गई। डॉक्टर मुस्तफ़ा भी कुर्सी पर टिक गए। मैं तुमसे एक बात करना चाहता था बेटा। उन्होंने तमहीद बांधी। वो कुछ देर पहले हॉस्पिटल से लौटे थे। जी बाबा, कहिए। मैं चाहता हूँ कि सालार शाहनवाज को खुला कर नोटिस भिजवा दूँ। मैं अपने वकील को कागजात बनाने का कह चुका हूँ। डॉक्टर मुस्तफ़ा की बात सुनकर इसके अंदर सन्नाटे उतर आए और होंठों पर ताले लग गए। डॉक्टर मुस्तफ़ा अपने ही ध्यान में थे। रोज़ीना से फ़ोन पर बात हुई थी, कह रही थी इबाद अब भी तुम्हारे इंतज़ार में है। जैसे ही तुम सालार से खुला हासिल करोगी, तुम्हारी इद्दत के बाद वो पाकिस्तान आकर तुमसे निकाह कर लेगा। डॉक्टर मुस्तफ़ा की बात सुनकर इसके दिल में एकदम ही दर्द का मौसम उतर आया। उसने ज़ब्त को थामे रखा और लबों को खुलने की इजाज़त ना दी। बाबा कुछ देर मज़ीद इसके पास बैठे इसकी दिलजोई करते रहे और फिर उठकर अपने बेडरूम में चले गए और उसके जहन में माजी की कई खिड़कियाँ खुलती चली गई। वो माजी जो अजियत नाक तकलीफ़ दा था, मगर ना तो उन दिनों को भूल पा रही थी और ना ही इन दिनों से जुड़े शख्स को भुलाना इसके लिए आसान था। तभी हर रोज़ सुबह आँख खुलते ही उसे वो शख्स याद आता था और रात को आंखें बंद करने से पहले भी इसी सितमगर की यादों के दिए उसकी अंधेरी शब में चिरागा करते थे। शाहनवाज़ खान इस्लामाबाद आए हुए थे। सालार के पास ज़मर्द भी उनके हमरा थी। सालार की तरक्की ने जहां उन्हें सरशार किया था, वही सालार की आंखों की उदासी इन्हें फ़िक्र में मुब्तला करती थी। वो कुछ बताता भी तो नहीं था और ना ही वो शादी के लिए रजामंद होता था। बिलाखिर उन्होंने अपने दिल के इत्मीनान के लिए ये जवाज़ ढूंढ लिया कि सालार का बचपन बाप की मोहब्बत से महरूमी गुजरा है, शायद इसीलिए इसके मिजाज पर उदासी का मौसम ठहर गया। आज वो किसी बिज़नेस डिनर पर मदऊ था। घर की डिनर टेबल पर शाहनवाज़ खान और ज़मर्द मौजूद थे। ज़मर्द, पानी का घूंट भरकर उन्होंने शरीक हयात को पुकारा। जी खान, ज़मर्द ने सर उठाया। तुम कैसी माँ हो? क्या तुम्हारा दिल नहीं करता कि सालार खुशबाश ज़िंदगी गुजारे, उसकी शादी हो जाए किसी अच्छी लड़की से और उसकी बीवी उसका ख्याल रखे, उससे मोहब्बत करे। शाहनवाज़ खान ने बीवी को घेरा। खान वो इस मौजू पर बात ही नहीं करता। आपने देख ही लिया है। ज़मर्द के अंदर इंतशार बरपा हुआ शाहनवाज़ खान की बात सुनकर। अब मुझे ही कुछ करना होगा, मैं मज़ीद उसे इस हाल में नहीं देख सकता। दूसरे रोज़ हफ्ता वार छुट्टियाँ थी। फ़हद अपनी शादी का दावतनामा देने आया था। शाहनवाज़ खान किसी पुराने शनासा से मिलने गए हुए थे। फ़हद ने बहुत इसरार के साथ सबको मदऊ किया। ज़मर्द ने उसे खाने पर रोका, मगर उसने माजूरत कर ली। फ़हद के जाने के बाद ज़मर्द ने सालार को मुखातिब किया, जो सोफ़े पर नीम दराज रिमोट से टीवी के चैनल सर्च कर रहा था। तुम्हारे बाबा ठान चुके हैं कि वो अब तुम्हारी शादी करा के ही रहेंगे। ज़मर्द की बात सुनकर उसने मुड़कर इन्हें देखा। मेरी शादी हो चुकी है, उसने मध्यम लहजे में जवाब दिया। मैंने सोचा है कि अब तुम्हारे बाबा को आयात के बारे में बता दूँ। ज़मर्द ने संजीदगी से कहा। आगे का सोचा है आपने? अब क्या अगर वो आपको छोड़कर गए ना तो जीते जी वापस नहीं आएंगे। उसके लहजे में दर्द खुल गया। मुझसे तुम्हारी हालत देखी नहीं जाती। मैंने इसके साथ बहुत बुरा सलूक किया। मैं जानती हूँ मेरी सूरत देखने की रवादार नहीं होगी, मगर वो तुम्हारे बाबा और अपने मामू को मायूस नहीं लौटाएगी। मैं इंतकाम की आग में अंधी हो गई थी सालार। मैंने तुम्हारे मासूम जहन को अपनी राह पर लगाया। समरीन के खिलाफ जहर उगलती रही। एक बार भी नहीं सोचा कि मेरा भाई इतनी ही उम्र लिखवा कर आया था। हमारे नसीब में ही तुम्हारे बाबा से जुदाई लिखी हुई थी, लेकिन मैं हर बात का इल्ज़ाम समरीन को देती रही। नतीजा यह हुआ कि तुम्हारे दिल में भी समरीन की नफ़रत पनपने लगी और तुमने उस नफ़रत का निशाना समरीन की बेटी को बनाया और मैं भी इस पर अपने नश्तर आजमाती रही। और वो कितनी साबिर थी, लबों पर हुर्फ़ शिकायत लाए बगैर सब सहती रही। मैंने इस मासूम पर बहुत जुल्म ढाए। मैंने तय कर लिया है तुम्हारे बाबा मुझे जो चाहे सज़ा दे, मुझे मंजूर है, बस वो तुम्हारी ज़िंदगी की खुशियाँ तुम्हें लौटा दे।
आयात को वापस तुम्हारी ज़िंदगी में ले आए। सिर्फ तुम्हारे बाबा ही ये मुश्किल काम कर सकते हैं। ज़मर्द की निगाहें सामने उठी और मुंजमद रह गई। सालार ने ज़मर्द की खामोशी को महसूस करके नज़र उठाई तो वो साकित रह गया। शाहनवाज़ खान की नज़रें ज़मर्द पर गड़ी हुई थी और क्या कुछ ना था उन आँखों में, इश्तियाल, बेबसी और बेहद वो हिसाब, खसारे का एहसास। लेकिन उन्होंने एक लफ्ज़ भी नहीं कहा और उन दोनों के नज़दीक से गुजरते हुए अपने कमरे में जाकर बंद हो गए। ज़मर्द ने कुछ देर बाद जाकर देखा, दरवाज़ा अंदर से मुकफ़िल था। ज़मर्द मुज़्तरिब हुई। सालार अपनी कैफियत समझने से कासिर था। उसे डर था कि शाहनवाज़ खान कोई इंतहाई कदम न उठा ले जिसकी ज़द में आकर ज़मर्द का बुढ़ापा मज़ीद किसी महरूमी की नज़र हो जाए। वो इसी जगह लाउंज में बैठा शाहनवाज़ खान के कमरे से बाहर आने का इंतज़ार करने लगा, मगर रात आधी से ज़्यादा बीत गई और शाहनवाज़ के कमरे का दरवाज़ा ना खुला। ज़मर्द दूसरे कमरे में सोने चली गई, जबकि सालार लाउंज के सोफ़े पर ही दराज हो गया। न जाने कब इसकी आँख लग गई। सुबह जब इसकी आँख खुली तो घर में मामूल का सन्नाटा था। ज़मर्द नज़दीकी सोफ़े पर पज़मर्दा सी बैठी हुई थी। उठ गए तुम? वो बेटे की जानिब मुतवज्जह। बाबा, वो तो सुबह मेरे जागने से पहले ही चले गए। अनवर खान भी शायद उनके साथ ही गया है। ज़मर्द बेबसी से हाथ मल रही थी। आपने मुझे जगाया क्यों नहीं? इसकी आवाज़ में इर्तियाज था। क्या फ़ायदा था, कौन सा वो तुम्हारे बुलाने से आ जाएंगे। बस सालार, बेहतर है तुम मुझे गढ़ी भिजवा दो। मुझे अपने किए की सज़ा भुगतना ही होगी। आयात के साथ मैंने एक पल को भी नरमी का सलूक नहीं बरता। मैं इस काबिल हूँ कि मुझे धुतकारा जाए। सही किया तुम्हारे बाबा ने जो मुझे फिर से छोड़ कर चले गए। वह दर्जे आज़रदा थी। सालार ने गढ़ी शाहनवाज़ फ़ोन किया, मगर शाहनवाज़ खान वहाँ भी नहीं थे। दूसरे दिन इसने ज़मर्द के इसरार पर इन्हें जलाल खान के साथ गढ़ी शाहनवाज़ भिजवा दिया। वो मुसलसल शाहनवाज़ खान से राब्ता करने की कोशिश में मसरूफ़ था। वो बालाज की तरफ भी नहीं गए थे और ना ही वो मुल्क से बाहर गए थे। सालार शदीद ज़हनी दबाव का शिकार हुआ। फ़हद की शादी की तकरीब ने भी इसके मिजाज पर खुशगवार असर नहीं डाला। फ़हद इसकी ज़हनी कैफियत से आगाह था, सो शिकवा शिकायत से बाज ही रहा। माँ से फ़ोन पर बात करने के बाद वो फ़हद के वलीमे जाने की तैयारी करने लगा। आज कई दिनों के बाद दिल को थोड़ा सा इत्मीनान महसूस हुआ। इसके एक जानने वाले ने बाबा को इसी शहर में देखा था और उसने फ़ौरन सालार को इत्तला दी थी। उसने माँ को कॉल करके यही बताया था और अब वो वलीमे में जा रहा था। ब्लैक डिनर सूट में वो काफ़ी जच रहा था। ख़ुद पर परफ्यूम छिड़क कर उसने गाड़ी की चाबियाँ और सेल फ़ोन उठाया और कमरे से निकल गया। होटल पहुंचने पर उसे मालूम हुआ कि वो ताख़ीर से पहुंचा है। मेहमानों की काफ़ी तादाद आ चुकी थी, बल्कि दूल्हा दुल्हन भी स्टेज पर मौजूद थे। फ़हद और आयशा भाभी से मिलने के बाद वो फ़हद के वालिदैन से मिला और फिर एक मेज़ पर आ बैठा। इर्द गिर्द मौजूद हुजूम में दिलचस्पी ढूंढना चाही और बुरी तरह ठिठका। कहीं ये उसका वहम तो नहीं? ऐसा कैसे हो सकता है ये तीनों एक साथ?
तुम्हें उनके पास जाना चाहिए, उसके दिल ने मशवरा दिया। जलील होने का बहुत शौक़ है तुम्हें। किस मुंह से तुम उनके सामने जाओगे? दिमाग ने बुरी तरह डपटा। वो उठते उठते फिर से बैठ गया और किनखियों से उन्हें देखने लगा। वो तीनों खुशगवार अंदाज में आपस में बातें कर रहे थे। वो तीन नहीं बल्कि चार थे। अब फ़हद भी उनकी मेज़ के नज़दीक खड़ा था। खबीस, उसने दिल ही दिल में फ़हद को गाली दी, जो हंस हंस कर आयात से बातें कर रहा था। उसका अंदाज़ बता रहा था कि वो उन तीन मेहमानों की आमद से बाखबर था। फिर भी इसने मुझे बेखबर रखा। सालार का दिल चाह रहा था कि कमीने को गंजा कर दे। फ़हद बगौर शाहनवाज़ खान की बात सुन रहा था, जबकि उसने दास्ता नज़र हटा ली और स्टेज की जानिब देखने लगा, जहां आयशा भाभी अपनी सहेली और कज़िन्स के झुरमुट में बैठी थी। फ़हद ने शाहनवाज़ खान की बात सुनी और फिर मुस्कुराता हुआ सालार की टेबल की जानिब बढ़ा और उसके नज़दीक आते ही सालार ने उसे खा जाने वाली नज़रों से घूरा। मुझे खाने का शौक़ बाद में पूरा कर लेना लाले, फ़िलहाल अंकल शाहनवाज़ से मिल लो, वो तुम्हें बुला रहे हैं। फ़हद के लहजे में शरारत कूट कूट कर भरी हुई थी। ये तीनों यहाँ कैसे? उसने पूछा। डॉक्टर मुस्तफ़ा और शाहनवाज़ अंकल से डैड के पुराने मुरासिम हैं, बाकी तफसील बाद में जान लेना, फ़िलहाल चलो। सालार के कदम मन मन भर के हो रहे थे। जिस लम्हे का उसे इंतज़ार था और खौफ भी, वो आ ही गया था। जाने आज इस लम्हे इसके साथ क्या होने वाला था, आयात का साथ या फिर उम्र भर की नारसाई, बाबा की लानत व मलामत या माफ़ी, या डॉक्टर मुस्तफ़ा उसे धुतकार दे। फ़हद की आवाज़ ने उसे सोचों के भंवर से निकाला। यार रुक क्यों गया? हाँ बस ऐसे ही कुछ ख्याल आ गया था, उसने बात बनाई। बाबा, उसने करीब जाकर पुकारा, कहाँ चले गए थे आप? मैंने कितना ढूंढा आपको। एक बहुत ज़रूरी काम अधूरा रह गया था बरसों पहले, बस उसे ही तकमील तक पहुँचा रहा था। बाबा ने संजीदगी से कहा। कौन सा काम बाबा? वो बाद में बताऊंगा, पहले डॉक्टर मुस्तफ़ा से मिलो। ये सिर्फ तुम्हारे ससुर ही नहीं, मेरे बहनोई भी है। उन्होंने जताया तो उसने शर्मिंदगी से सर हिलाया और फिर डॉक्टर मुस्तफ़ा की जानिब मुतवज्जह हुआ, जिनके दाएं जानिब कुर्सी पर आयात बराजमान थी। इस वक्त इसका रवा रवा सामने था। सालार की आवाज़ इसके अंदर सुकून बनकर उतर रही थी। अस्सलाम वालेकुम। उसने मुसाफे के लिए हाथ बढ़ाया। गुमान में था कि उसका हाथ झटक दिया जाएगा, मगर दूसरी जानिब गर्म जोशी का आलम था। सालार शाहनवाज़, आप मेरी तवक्को के बरक्स है। वेरी नाइस। लहजा सताइश से भरपूर था। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, हमेशा से आपको दुख देने की ख्वाहिश थी, कभी नहीं सोचा था कि अंजाम मुझे दुखी कर देगा। बहुत चाहा कि आपके पास आकर आपसे माफ़ी मांगूँ, पर हिम्मत नहीं कर पाया। आयात की हर तकलीफ़, हर ज़ख्म का ज़िम्मेदार मैं हूँ। आप मुझे जो सज़ा देना चाहें मुझे मंज़ूर है। जाने कैसे अल्फाज इसकी ज़ुबान से फिसले। खाना शुरू हो चुका था। इर्द गिर्द की मेज़ों पर बैठे मेहमान खाना इंजॉय कर रहे थे। कोई इनकी जानिब मुतवज्जह नहीं था। मुस्तफ़ा, मैं ज़मानत देता हूँ कि अब के सालार के घर में तुम्हारी बेटी खुश रहेगी। अब से उसे कोई तकलीफ़ नहीं होगी। ज़मर्द से आयात का कोई वास्ता नहीं होगा। ये बात मैं पहले भी तुम्हें कह चुका हूँ, फिर दोहरा रहा हूँ। गोया बाबा जान इनसे पहले भी मुलाकात कर चुके हैं और उन बाप बेटी की ब्रेन वाशिंग कर चुके हैं। तभी तो डॉक्टर मुस्तफ़ा इससे इस कदर गर्मजोशी से मिले थे।
बाबा जान और डॉक्टर मुस्तफ़ा मज़ीद मामलात तय करने लगे। उसने मौका गनीमत जाना और आयात की जानिब देखा। रॉयल ब्लू सूट में उसका सोगवार हुसन लश्कारे मार रहा था। पहली बार ऐसा हुआ था इसके साथ कि वो बावजूद कोशिश के आयात पर से नज़र हटा नहीं पा रहा था। तभी फ़हद आकर खंकारा तो वो ट्रांस से निकला। फ़हद के पीछे वेटर था जो उनकी टेबल पर खाना सर्व करने लगा। बाबा ने उसे भी बैठने का इशारा किया तो फ़हद ने इसके लिए आयात के दाएँ जानिब वाली कुर्सी खिसकाई। खाने के दौरान उसका जहन उधेड़ बन में लगा रहा। फ़हद स्टेज की जानिब वापस जा चुका था। रुखसत होते समय बाबा ने आयात के सर पर हाथ रखकर डॉक्टर मुस्तफ़ा से कहा, मैं बहुत जल्द सालार के साथ अपनी बेटी को लेने आऊँगा। उस दिन तुम दोनों माँ बेटे की बातें सुनकर मैं अपनी हवासों में नहीं रहा था। अगर इसी छत के नीचे रहता तो तुम्हारी माँ के बुढ़ापे को मेरे इश्तियाल के हाथों दाग लग जाता, इसलिए मैं चला गया। सत्ताईस साल पहले भी मैंने दुनिया के डर से अपनी बीवी बच्चों से मुंह मोड़ लिया था, लेकिन अब अपनी ज़िंदगी का आखिरी हिस्सा मैं तुम सबके साथ गुजारना चाहता हूँ। सालार, मैं तुम सबको खुश देखना चाहता हूँ। बहुत मुश्किल से मैंने मुस्तफ़ा का घर ढूंढा। मैं उसके घर गया, उससे माफ़ी मांगी अपने बदसूरत रवैये की, तुम्हारे मुजालिम की, आयात के साथ तुम्हारे माँ के जुल्म व तशद्दुद की माफ़ी मांगी। वो तो खुला हासिल करने की तैयारियों में था। शाहनवाज़ खान के चेहरे पर गहरी संजीदगी थी। बाबा, क्या आयात भी खुला चाहती थी? इसका दिल डूबा। मुझे महसूस हुआ कि वो मुस्तफ़ा के एहतराम में खामोश थी। बेटा, अगर वो खुला चाहती तो मैं भी उसका साथ देता। उन्होंने मुबहम सा उसे मुस्कुरा कर देखा। ज़िंदगी में पहली बार सालार उनके बेड पर उनके साथ सोने के लिए लेटा था। समरीन मेरी बहुत प्यारी बहन थी। उसकी मौत की खबर ने मुझे हिला कर रख दिया। मैं बीते हुए वक्त को वापस नहीं ला सकता, लेकिन इतना तो कर सकता हूँ कि मेरे जीते जी उसकी इकलौती औलाद को मेरे बेटे के घर में कोई तकलीफ़ न मिले। उन्होंने मज़ीद कहा, माँ से आप कब मिलेंगे? उसने मोहतात लहजे में पूछा। तुम्हें इस मामले में फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं। मैं यहाँ मामलात निपटा कर हवेली चला जाऊँगा। फिर मुस्तकिल मैं ज़मर्द के साथ रहूँगा और तुम इस घर में आयात के साथ रहोगे। मैंने मुस्तफ़ा से बात कर ली है, ज़मर्द का आयात से कोई वास्ता नहीं होगा जब तक कि आयात के दिल में ज़मर्द के लिए कोई गुंजाइश ना बन जाए, चाहे इसमें उम्र बीत जाए। सालार, तुम इस पर कोई दबाव नहीं डालोगे, वादा करो मुझसे। उठकर बैठे और सालार से अहद मांगने लगे। ठीक है बाबा, आप जैसा चाहेंगे ऐसा ही होगा। उसने अहद किया और खिड़की में रुका चांद अनजाने में ही गवाह बन बैठा था। दो दिन बाद डॉक्टर मुस्तफ़ा के घर दावत थी। सालार वहाँ बाबा, समीर, बालाच और लाला के साथ आयात को रुखसत करने आया था। डॉक्टर मुस्तफ़ा के घर के लॉन में इंतज़ाम किया गया था। डॉक्टर मुस्तफ़ा की तरफ से काफ़ी मेहमान थे। फ़हद डॉक्टर मुस्तफ़ा की तरफ से था। सालार ने इसके पार्टी बदलने पर उसे घूरा तो कंधे उचका कर रह गया। आयात ने बेबी पिंक कलर की मैक्सी ज़ेबतन कर रखी थी, जबकि सालार ने सयाह शलवार सूट पहना हुआ था। वो लोग उसे रुखसत करवा कर सालार के घर ले आए, जहां दुल्हन के इस्तकबाल के लिए ज़ेबा के अलावा फ़हद की बीवी मौजूद थी। दोनों उसे सालार के कमरे तक ले आई, जिसकी समीर ने अपनी निगरानी में सजावट करवाई थी। कमरे में ताज़ा फूलों की महक बसी हुई थी। कुछ खाओगी आयात? ज़ेबा भाभी ने नहायत नरमी से पूछा। भाभी, अगर चाय मिल जाए तो? उसने धीमे से कहा। भाभी सर हिलाती बाहर निकल गई और आयशा ने भी उनकी पैरवी की। कुछ देर बाद मुलाजमा चाय ले आई। आयात ने चाय पी तो आसाब कुछ पुरसुकून हुए। चाय का खाली मग साइड टेबल पर रखकर इसने सोचा कि कुछ देर के लिए बेड ग्राउंड से टेक लगा ले, मगर इसी असना में खटका हुआ और वो दरवाज़ा खोलकर कमरे में दाखिल हुआ और सलाम करता हुआ बेड पर आयात के मुकाबिल आ बैठा। आयात ने अपनी नज़रों को झुका रखा था। समझ में नहीं आ रहा कि बात कहाँ से शुरू करूँ। पहले तुम्हें अपने हाल दिल सुनाऊँ या तुम्हारा शुक्रिया अदा करूँ कि तुमने अपने बाबा से खुला के लिए नहीं कहा, या तुमसे माफ़ी मांगूँ। आयात ने नज़र उठाकर उसे देखा। वो तज़ब्ज़ुब का शिकार मालूम हो रहा था। मैं आपको बहुत पहले माफ़ कर चुकी हूँ, उसने हिम्मत करके कहा तो मुस्कुरा दिया। मुझे मालूम था, बल्कि मुझे यकीन था कि मुझे शर्मिंदा नहीं देख सकती, लेकिन मैं गलत था आयात, और मैं अपनी गलतियों और ज़्यादतियों की तुमसे माफ़ी चाहता हूँ। मैं अब उम्र भर तुम्हें खुश रखूँगा, तुम्हारी आंखों में आंसू नहीं आने दूँगा। वो लंबा चौड़ा शख्स इसके आगे हाथ जोड़े खड़ा था। आयात ने इसके बंधे हुए हाथ थाम लिए। मुझे आपसे कोई शिकायत नहीं, तुम्हारा ज़र्फ़ बहुत बड़ा है आयात, मगर मेरी ज़्यादतियाँ भी कम नहीं थी। फिर भी तुम्हारे वालिद ने कोई कार्रवाई नहीं की, कोई केस नहीं किया। शायद हमारे निकाह ने उनकी ज़ुबान बंद कर दी, मगर फिर भी मैं उनका भी शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने हमारे रिश्ते को कबूल कर लिया। रात धीरे धीरे अपना सफ़र मुकम्मल कर रही थी और वो दोनों एक दूसरे के दिल की उलझनों को सुलझा रहे थे। सालार ने उससे वादा किया कि जब तक उसका दिल नरम नहीं होगा, सालार उसे ज़मर्द से मिलने के लिए मजबूर नहीं करेगा। ख़त्म शुदा। नॉवल कैसी लगी? अपनी राय ज़रूर ज़रूर दीजिएगा। फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह। खुदा हाफिज़।